हेलो एवरीवन वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल आडियोवर्स विस्तिले मेज ओर स्कूल अफ मैजिक चाप्टर दो हजार साथ सौ इक सट से दो हजार साथ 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 सी सौन फियाव लिचेंग आफ्टर अगलो द्वीट से आया था और आकाश गलती से उससे टकरा गया था इश्वरिय भीर पैगंबर की कठपुतलियों के बारे में उसका ज्यान शुने के करीब था अधिकांश इश्वरिय गिरोह पैगंबर की कठपुतलिया सेना, सरकार, मैजिक असोसियेशन और अन्यबड़े संगठनों जैसे प्रमुख संगठनों में थी इन प्रनालियों से जुड़कर ही इश्वरिय गिरोह के पैगंबर अपनी वांशित जानकारी प्राप्त कर सकते थे यदि ग्रीन इस्ट सी गौड उनके साथ प्रशान्त महासागर में जाता तो आकाश और उसके समुह की जीत की बहुत अधिक संभावना थी आकाश ने सिर हिलाया तयारी के लिए ज्यादा समय नहीं बचा था वे म्यू बाई और जाओ मन्यन के आने का इंतजार नहीं कर सकते थे उन्हें तुरंद प्रस्थान करना पड़ा आकाश इसे अपने साथ ले जाओ जैसे ही आकाश ग्रीन इस्ट सी गौड की पीठ पर कूदने वाला था सुश्री टैंग्यू उसके पास दोड़ी और उसे एक छोटा सा मोती दिया तोटेम ओब आकाश ने आश्चर यसे कहा हाँ, लड़का बहुत बड़ा है अगर यह उस आकार में इधर उधर घूमता है तो यह असुविधाजनक है सुश्री टैंग्यू ने कहा जब ब्लैक टोटेम साप पिघल गया तो टोटेम ओर्ब वही रहा सिवाए इसके की ब्लैक टोटेम साप छोटा हो गया और उसने अपना सिर्छ छोटे मनके में दबा लिया मून मौथ फीनिक्स एक अती सुंदर और नाजुक मून एल्फ में बदल गया फिर आकाश के कंधे पर बैठ गया इसे साथ लाना सुविधा जंक था यदि काला टोटेम सांप टोटेम और में नहीं घुसा होता तो इससे हर जगह हंगामा मच जाता बड़े आदमी मुझे लगता है कि हवाई यात्रा करना सबसे अच्छा है यदि हम समुदर से यात्रा करते हैं तो महासागर के राक्षस हमें आसानी से पहचान सकते हैं आकाश ने ब्लैक टोटेम सांप से कहा ब्लैक टोटेम सांप के टोटेम और में घुसने के बाद आकाश और सौन फियाव ग्रीन इस्ट सी गौड पर चड़ गए और हवाई की गोर चल पड़े ग्रीन इस्ट सी गौड खतरनाक गती से उड़ गया यदि बिजली की जंजीरों से हुई पुरानी चोटे न होती तो आकाश और उसके ब्लैक ब्रैगन विंस इससे उबर नहीं पाते केवल अपनी सहनशक्ती के संदर्भ में ग्रीन इस्ट सी गौड एक ही सास में प्रशांत महासागर तक उड़ान भरने में सक्षम था ग्रीन इस्ट सी गौड बहुत चतुर था सबसे पहले इसने जमीन और समुदर से दूर उची उड़ान भरने का प्रयास किया लेकिन जब अधिक उचाई पर ठंड बढ़ गई और इसकी प्रक्ती में बाधा उत्पन हुई तो यह थोड़ा नीचे सरक गया वह धीरे धीरे आकाश से नीचे उत्रा फिर समुदर की सतह से कई मीटर उपर तक उरता रहा जब तक उन्होंने समुदर को अपनी ओर आते देखा, ग्रीन इस्ट सी गौड अचानक उपर और दूर उड़ गया वह बार-बार इसी प्रकार उड़ता रहा यह एक लंबी यात्रा थी और वे उच्चतम बिंदु तक चड़े और लगभग हर समय समुदर तक उत्रे इस तरह से उडान भरने से कम दूरी की उडान में तेजी नहीं आएगी लेकिन यह स्पष्ट रूप से बहुत तेज था अगर वे पूर्वी तट्रेखा से प्रशांत महासागर के मध्यतक उरते जो अन्यथा यात्रा करने के लिए बहुत लंबी दूरी होती आखिरकार सभी उड़ने वाले प्राणियों के लिए लंबी दूरी की यात्रा करते समय अपनी शारिरिक शक्ती को ध्यान में रखना स्वाभाविक था आकाश एक बार हवाई गया था किसी समय यह एक रोमांटिक अवकाश द्वीप था बाद में यह समुदरी राक्षसों की खोज और उनसे लड़ने के लिए एक सेना किला बन गया उसके बाद इसे व्याभारिक रूप से छोड़ दिया गया था ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि अमेरिकियों और सेक्रेड हॉल आफ लिबर्टी के लोगों ने हवाई की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया था इसलिए इसे छोड़ दिया गया था ऐसा इसलिए था क्योंकि सेना चाहे कितनी भी मजबूत क्यों नहो प्रशान्त महासागर में इस अकेले द्वीब पर महासागर के विशालकाई जानवरों और महासागर दानव सेना के बार-बार होने वाले हमलों का सामना करना बेहत मुश्किल था यहां तक कि अगर विशिष्ट अमेरिकी जादूगर टीम को हवाई की सुरक्षा के लिए भीजा गया तो भी उन सभी का सफाया हो जाएगा लेकिन सेक्रेड हॉल आफ लिबर्टी के लोग सपष्ट रूप से अपने कींती द्वीप को छोड़ने के लिए अनिचुक थे भले ही सेना द्वीप की रक्षा नहीं कर सकी फिर भी उन्होंने कभी-कभी कुछ सर्वेक्षन करने और जानकारी इकठा करने के लिए कुछ दस्तों को नियुक्त किया शक्तिशाली महासागर राक्षस मूल रूप से प्रशांत महासागर के केंडर से आये थे इसलिए ओशन गौडली होर्डे और उसके पानी के नीचे के देश की खोज के लिए हवाई सबसे रननीतिक चरण स्टेशन था यदि मनुष्यों ने हवाई खो दिया तो महासागर के राक्षसों के बारे में कोई भी समझ जुटाना लगभग असंभव होगा महासागर के राक्षस यह जानते थे इसलिए वे इस तरह के द्वीब को अस्तित्व में नहीं रहने देंगे वे इसे किसी भी तरह से नश्ट करने का प्रयास करेंगे ताकि मनुष्य अपना रननीतिक लाब खो सके हाला कि जब आकाश और सौन फियाओ हवाई पहुँचे तो वे यह देखकर आश्चर्यच के त्रह गए कि द्वीब नश्ट नहीं हुआ था इसके बजाए इसका विस्तार हुआ और यह मूल से बढ़ा हो गया पहाडिया भी पहले से उंची थी क्या चल रहा है क्या ऐसा हो सकता है कि समुद्रकास्तर गिर गया हो आकाश ने असमंजस में पूछा सौंग फियाओ ने उन्हें फनी लुक दिया आकाश को लगा कि उसने जरूर कोई बेवकूफी भरी बात उगल दी है उसने सहचता से अपनी नाक को छुआ क्या मेरा प्रशन इतना मूर्खता पूर्ण था सौंग फियाओ ने कहा वीप तैर रहा है दरसल आकाश ने एक बेवकूफी भरा सवाल पूछा था समुद्रकास्तर इतनी आसानी से बढ़ता या घटा नहीं था अन्य था शुन्य उचाई को बेंचमार्क के रूप में क्यों लिया जाएगा चार सबसे बड़े महासागर जुड़े हुए थे और समुद्र का पानी लगातार बहता रहता था दक्षिन और उत्तरी ग्लेशियर ही एक मात्र संभावित कारक थे जो समुद्र के स्तर में व्रिधी का कारण बन सकते थे ज्वार उठा और गिरा ज्वार गिरने पर कुछ द्वीक बहुत बड़े दिखने लगे जिससे जल्मगन क्षेत्रों का पता चल गया यह निम्न ज्वार की घटना थी जिससे हवाई के अधिकाश सतह क्षेत्र का पता चल गया आकाश को यहाँ आभास था कि हवाई अपने मूल आकार की तुलना में 5-6 गुना अधिक विस्तारित हो गया है यहाँ तक कि सबसे उचा परवत भी बहुत उचा लग रहा था क्या द्वीप उचा होता रहेगा आकाश ने पूचा मुझे याद है कि हमारे पूर्वजों ने एक बार हमें बताया था कि कुछ लोग संधर्शों से बचने के लिए समुदर के नीचे एक द्वीप को सील करने के लिए निशिध प्रणाली का उप्योग कर रहे थे द्वीप वासी अपना सामान्य जीवन जी रहे हैं लेकिन द्वीप के उपर का समुदर का पानी कभी भी द्वीप में नहीं आएगा तथ्य यह है कि लिचेंग आफ्टरगलो द्वीप की खोज अतीत में नहीं की गई थी क्योंकि किसी ने इसी तरह का जादू किया था सुमफेयाओ ने कहा यह बहुत आश्चर्य जनक है आकाश ने कहा वे समुदरी परवत को हिला सकते हैं और एक अन्य प्रकार के जादू से उसे समुदर की सतह से अलग कर सकते हैं तब द्वीप विशाल हो जाएगा देखना इसके किनारों के आसपास कई दरारें, तूटी चटाने और कुछ पिघला हुआ लावा है यदि मैं गलत नहीं हूँ तो किसी शक्तिशाली शक्ती ने द्वीप को उपर खीचने से पहले उसे निचोड लिया होगा सुम फेयो को द्वीपों के बारे में आकाश की तुलना में अधिक गहरी जानकारी थी यदि समुद्र से दुनिया भर में बाढ़ आ गई और समुद्र का स्तर आठ हजार मीटर तक पहुँच गया तो माउंट एवरेस्ट और आठ हजार मीटर से उपर के अन्य पहार प्रित्वी के बीच में द्वीप बन जाएंगे और उनके चारों और समुद्र भर जाएगा यह द्वीप एक परवत के समान था जो समुद्र तल से भी उचा था केवल प्रित्वी की प्लेटों की गती से ही ऐसे महत्वपूर्ण परिवर्तन दिखेंगे ऐसा कुछ होने में लंबा समय भी लगेगा लेकिन ऐसा लगता है कि हवाई में एक बदलाव आया है जिसे प्रकट होने में हजारों साल लगेंगे ऐसा कुछ करने के लिए किसी को कितना शक्तिशाली होना होगा हवाई एक द्वीप असमुह था जिसमें आठ बड़े द्वीप और सौ से अधिक छोटे द्वीप शामिल थे उचाई बढ़ने के साथ साथ हवाई द्वीप का सतहक शेत्र भी बढ़ता गया द्वीपों में पुराने विक्सित जंगल, पहाड, घाटिया, तटिय आरगरभू में, शैवाल वाले तालाब और ज्वाला मुखिये चटाने थी हालाकि कमांडर हुआ हवाई में थे, हवाई कोई छोटा द्वीप नहीं था द्वीप के नीचे विमान उठ गया था द्वीप पर उतरने का निरनय जल्दबाजी में नहीं लिया कई महासागर राक्षस कमांडर हुआ की कलाश कर रहे थे महासागर राक्षसों की सेना ने कई महत्वपूर्न द्वीपों और शहरों पर कबजा कर लिया था इसलिए ऐसा महसूस हुआ जैसे वे महासागर राक्षसों के घोंसले में थे आकाश हंटर डर्टी डेमन्स का एक बड़ा समूह एक काउंटी की ओर भाग रहा है क्या हमें उनका अनुसर्ण करना चाहिए गीत फेयों ने पूछा चलो चलें और देखें आकाश ने सिरहिलाया ग्रीन इस्ट सी गौड हवा में था और हंटर डर्टी डेमन्स की गती से भी तेज गती से उड़ रहा था जब उन्होंने आसमान से नीचे देखा तो उन्हें कई शिकारी गंदे राक्षस घाटियों और जंगलों के बीच रेंगते हुए दिखाई दे रहे थे और ऐसा लग रहा था कि उनके पास एक स्पष्ट लक्ष है उन्हें से इतने सारे थे कि ऐसा लग रहा था जैसे वे लहरों में बह रही एक गंदी नदी हो ग्रीन इस्ट सी गौड ने आवाज लगाई इसकी ध्वनी ऐसी थी कि यह रास्ता रोके हुए कोहरे और बादलों को हटा सकती थी द्रिश साफ हो गया आकाश ने नजर दोड़ाई तो उसे पहाडों से घिरा एक ग्वीपी ये शहर नजर आया ग्वीप एक अंगुठी की तरह दिखता था रिंग के अंदरूनी हिस्से में घर, सडके और समुद्र तट थे केंदर में एक नीली खाडी थी, जिसे उपर से देखने पर वह गहरी नीली आख की तरह दिखती थी हंटर डर्टी डेमन्स रिंग आयलाइन सिटी में एकत्र हुए शहर के अधिकतर लोग अमेरिका चले गए थे हाला कि हंटर डर्टी डेमन्स को कुछ मनुष्यों की उपस्थिती का आभास हो गया था जो अभी भी बचे हुए थे इसलिए वे उनका पीछा कर रहे थे आओ नीचे उड़े हम इस उचाई पर सपष्ट रूप से नहीं देख सकते हैं आकाश ने सौन फियाओ से कहा अगर हम बहुत नीचे उड़ेंगे तो हंटर डर्टी डेमन्स के कुछ प्रमुख हमें देख लेंगे सौन फियाओ ने कहा आकाश ने कहा फिर हम नीचे जाएंगे और ग्रीन इस्ट सी गौड यहां रह सकते हैं हंटर डर्टी डेमन्स की सेना में हजारों सदस्य थे जब उन्होंने उचे स्थान से नीचे देखा तो द्रिश देखकर उनके रोंगटे खड़े हो गए सौन फियाओ ने आकाश की प्रशन साखी ऐसे भयावह द्रिश को देखकर वह बिना घबराये कूड पड़ा क्या उसे हंटर डर्टी डेमन्स की सेना द्वारा मारे जाने का डर नहीं था वे रिंग आईलाइन सिटी में उत्रे ड्वीब शहर खाडी के चारों और बस एक सड़क थी अधिकांश इमारतों और दुकानों में अधिक्तम तीन या चार मंजिले थी और वे सभी अध्विती थी इमानदारी से कहूं तो अगर लोग ऐसी रोमांटिक और शांत जगह पर रहते तो उनका व्यक्तित्व और मूर भी बहतर होता हाला कि हंटर डर्टी डेमन्स की बदसूरत उपस्थिती ने द्रिश्यों को बर्बाद कर दिया था रिंग द्वीब के अधिकांश हिस्सों में हंटर डर्टी दानव रेंग रहे थे जिसने चीजों को और भी भयाभ़ बना दिया था उनमें से बहुत सारे थे अतीत में आकाश को अकसर कुछ युद्ध के मैदानों पर अंगिनत दुश्मनों का सामना करना पड़ता था लेकिन उसने कभी भी इतने सारे दुश्मनों का सामना नहीं किया था उनमें से इतने सारे थे कि कुछ हंटर डर्टी डेमन्स को आगे बढ़ने के लिए अपने साथियों की पीठ पर रेंधना पड़ा हंटर डर्टी डेमन्स की सेना द्वारा शहर को घेरने के बाद रिंग आइलाइन शहर खोन के रंकी रेट की एक परत की तरहाय दिखने लगा जो हिलती रही वे अमेरिकी हैं क्या वे पवित्र हॉल औफ लिबर्टी से हैं आकाश ने जल्द ही उन लोगों का पता लगा लिया जो फंसे हुए थे वहां एक दर्जन से अधिक थे और उन सभी में उच्चस्तर की खेती थी सड़क और शहर की मदद से उन्होंने क्रॉस बाइन फॉर्मेशन का गठन किया तेज हवा की एक परत ने इस क्रॉस बाइन फॉर्मेशन में खड़े लोगों की रक्षा की यह उन शिकारी गंदे राक्षसों को मिटा सकता है जिन्होंने उन पर हमला किया था और इन राक्षसों को हवा में ही मार डाला था ऐसा लगता है कि उन्हें वास्टव में मदद की जुरुरत नहीं है क्या वे पवित्र हॉल आफ लिबर्टी के अंतिन संरक्षक हैं या वे अंतरराश्ट्रिय बचाव करता है आकाश ठीक से नहीं बता सका कि वे किस पक्षके थे ये लोग ताकतवर थे खैर अगर वे इन परिस्थितियों में हवाई में वापस रहने की हिम्मत करते हैं तो उन्हें ऐसा करना ही होगा आकाश उन पर समय बर्बाद नहीं करना चाहता था क्योंकि वे ठीक कर रहे थे उसने कमांडर हुआ को छोड़ने और उसकी तलाश जारी रखने का फैसला किया हंटर डर्टी डेमन्स के बीच कुछ हंटर डर्टी डेमन क्वींस ने आकाश की उपस्थिती को महसूस किया उनकी नजरे अजीब तरह से घूम रही थी आकाश वो ढूंडने की कोशिश कर रही थी जो बादल की छाया में छिपा हुआ था आकाश ने भौहे सिकोर ली इन महासागर राक्षसों के पास शक्तिशाली इंद्रिया थी सौभा जिसे उसने कोई हरकत नहीं की अन्यथा हंटर डर्टी डेमन्स की सेना उसे जाने नहीं देगी आकाश आकाश जल्दी उपर आओ सुम फेयान ने उच्शुकता से आकाश से कहा आकाश एक छाया पक्षी में बदल गया और काले बादलों की विशाल छाया के साथ आकाश में उड़ गया द्रीन इस्ट सी गौड ने थोड़ा नीचे उड़ान भरी आकाश के उसकी पीठ पर चड़ने के बाद उसने तेजी से अपने पंक फड़फडाये और उपर उठ गया ड्वीब की अंगूठी के आकार की नीली आख से एक दहार सुनाई दी खाडी का सारा समुदरी पानी सूख गया और एक अथा गड़े में बदल गया पूरे शरीर पर अजीब गांठों से ढखा एक स्क्विड टेंटेकल अथा गड़े से बाहर आया स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग ने आख मूद कर हमला किया और द्वीब शहर तुरंत बुलबुले में बदल गया क्रोस बाइन फॉर्मेशन जिस पर सेक्रेड हॉल आफ लिबर्टी के जादूग्रों को भरूसा था वह भी हमले के कारण गायब हो गया जो लोग कथित तौर पर सेक्रेड हॉल आफ लिबर्टी के सदस्य थे वे स्क्विड किंग को तब भैभीत होकर देखने लगे जब उन्होंने उसके नुकीले सिरको अथा गढ़े से बाहर निकलते देखा स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग फिर से दहाड़ा इसके मुह से जो चीजे निकली, वे चट्टाने, जहास के टुकडे और अंगिनत एसिड और स्क्विड जहर के साथ अन्य विशाल समुदरी राक्षसों की हड़िया थी स्क्विड किंग ने यह सब पवित्र हॉल आफ लिबर्टी के सदस्यों पर डाला अचानक वे चिल्ला रहे थे विद्रूप जहर ने कई लोगों को तरल के घ्रेनित तालाब में डाल दिया जिनकी त्वचा पर केवल थोड़ा सा जहर था वे पीडा में विलाब कर रहे थे लोगों का यह समो हंटर डर्टी डेमन्स की घेराबंदी के तहट अपने सुरक्षा जादू के साथ ठीक काम कर रहा था लेकिन स्ट्रेंज लंप स्विड किंग की उपस्थिती ने उन्हें असहाय बना दिया आकाश ने आसमान से इस भयावा ग्रिश को देखा हवाई अभी बहुत खतरनाक था महासागर राक्षस और शीर्ष शासकस्तर के राक्षस हर जगह थे इसके पीछे का मास्टर माइंड ब्लैक क्लॉस अमराट वास्थव में चाहता था कि कमांडर हुआ हवाई में मर जाए आकाश और सोंग फेय याव दोनों को लगातार डर था लेकिन सौभागे से ग्रीन इस्ट सी गौड समय पर उड़ गया वे ऐसी जगह गए जहां स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग हमला नहीं कर सकता था स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग की दुष्ट आभा ने यह स्पष्ट कर दिया कि यह अपने 10 किलोमेटर के दाएरे में किसी भी इनसान को जीवित नहीं रहने देगा चल दर इस राक्षस के साथ समय बर्बाद करने की कोई जूरत नहीं है आकाश ने जल्दी से ग्रीन इस्ट सी गौड से कहा स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग अपना नुकीला से उठाता रहा और उसकी पूरी तरह से उभरी हुई आखें आकाश में ग्रीन इस्ट सी गौड को देखती रही ऐसा लग रहा था जैसे आकाश और सौन फियाओ की मौझूदगी का एसास हो रहा हो अचानक स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग ने अपना मुह खोला जो एक विशाल गुफा में एक छोटी सी दरार जैसा लग रहा था आकाश और सौन फियाओ ने सोचा की यह ग्रीन इस्ट सी गौड की ओर घातक जहर छिड़केगा लेकिन इसने केवल कुछ सफेध हड्या ही उगली इन हड्यों ने ग्रीन इस्ट सी गौड को कुई नुकसान नहीं पहुँचाया लेकिन कारवाई अवमानना और उकसावे से भरी थी वे हड्या से क्रेड हौल आफ लिबर्टी के जादू ग्रों की थी जिन्हें स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग ने अभी-भी निगल लिया था Strange Lump Squid King Green East Sea Gor का मजाक उड़ा रहा था और आकाश और सौन फियाओ की ओर हड्डिया उगल कर उन्हें उकसा रहा था Green East Sea Gor का स्वभाव अवश्य था Strange Lump Squid King समुदर में बस एक स्कुद था जो केवल समुदर के तल पर जाने का साहस करता था और फिर भी उसने ऐसा व्यवहार किया जैसे वह जमीम पर बहुत ही दुरजे हो और उसने समुदर के उपर उड़ रहे गरोड राजा को नीचा दिखाया धत तेरी की जदी यह मिशन अत्यावश्यक नहीं होता तो मैं वहां कूद पढ़ता और इसे मार डालता फिर मैं इसे बेग करूंगा और अपने लिए एक अच्छा स्क्विड ओमलेट बनाऊंगा आकाश ने गुस्से में कहा प्राणी ने उसका मजाक उड़ाने की हिम्मत कैसे की रहने भी दो इसके चारों और कई हंटर डटी दानव हैं हम उन सभी को एक बार में नहीं मार सकते सुम्फियाओ ने कहा मून मोथ फीनिक्स जो आकाश के कंधों पर खड़ा था स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग से डरता था यहां और भी अधिक दरा हुआ था कि आकाश अपने गुस्से को अपने उपर हावी होने देगा और उससे लड़ेगा तो मून मोथ फीनिक्स ने आकाश के चारों और एक शांत जादू डाला आकाश ने एक गहरी सांस ली और ग्रीन इस्ट सी गौड की पूँच पर खड़ा हो गया फिर उसने स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग की ओर सिर काटने का इशारा किया हाला की स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग भी अडिक था इसने नीचे की भूमी से होते हुए ग्रीन इस्ट सी गौड के उड़ने की दिशा का पीछा किया जब Green East Sea God ने एक पहाड के उपर से उडान भरी, तो Strange Lump Squid King भी उस पर चड़ गया। परवत अपने कठोर शरीर के नीचे लगभग तूट गया और चटाने सभी दिशाओं में लुढग गई। हजारों मीटर की उचाई पर यह अभी भी सड़क पर उन छोटे जीवों को देख सकता था, भले ही अंगिनत बादल इसकी द्रिश्टी को अवरुध कर रहे हो। यह वास्तव में आकाश के लिए सुविधा जंग था, वह अपेक्शाकरित सुरक्षित शेतर से पूरे हवाई द्वीब का निरीक्षन कर सकता था, अन्य था, अगर वह जमीन पर होता, तो उसे महासागर के राक्षसों के एक समू द्वारा खींच लिया गया होता, आकाश लोगों का एक समू होनोलूलू के उत्तर में हैं, वे सावधानी से और गुप रूप से चलते हैं, सुम यहां तक की विशाल परवच शिंखला भी उसकी आखों में असपश्ट सिल्वटों जैसी प्रतीत होती थी, आए उनसे संपर्क करें, हो सकता है वो लोग भी हमारी तरह किसी बचाव अभियान पर आये हो, मुझे आश्चर्य है कि क्या उनके पास कमांडर हुआ के बारे मे देखना आम बाग थी, इसके पूरे शरीर पर चांदी के तराजू लगे हुए थे, दूर से देखने पर वह चांदी के चमडे के कोट और लहराते नीले बालों वाली एक पतली महिला की तरहा लग रही थी, जब उसने करीब से देखा, तो उसे एहसास हुआ कि इस नीले ब राक्षसों के एक बड़े समुह ने उन्हें घेर लिया, समय समय पर हंटर डटी डेमन्स के कई कमांडर अपने शरीर पर अजीब चांदी नीली रोशनी के साथ, अजीब आवाजे निकालते हुए दूर से आते थे, नीले बालों वाली महिला राक्षसों ने सभी समुदरी राक्षसों को हंटर डटी राक्षसों के कमांडरों की ओर बढ़ने का आदेश दिया, ऐसी बहुत सी नीली बालों वाली महिला दानवे और समुदर के नीचे राक्षस वाहिनी थी, वे होनोलूलू के आसपास थे, और उन्होंने इस हवाई शहर को एक महत्वपूर्न गया और अपने पीछे गंदगी छोड़ गए, ग्रीन इस्ट सी गौर द्वारा खोजे गए लोगों का समुध इन नीले बालों वाली महिला राक्षसों से बचता हुआ प्रतीत होता है, उन्होंने होनोलूलू के उत्तर में एक धाटी के साथ जंगलों में गहराई तक पी अधिक थी, यह ऐसा था मानों महासागरिय राक्षसों ने इसे अपना घर बना लिया है, सौभाग्य से जामशियाओ हो ने बो सागर तक जाने वाली अंडर्वाटर अंडरग्राउंड नदी सुरंग को नश्ट कर दिया था, अन्य था समुदरी राक्षसों की सेना लगात अंडर्वाटर अंडर्ग्राउंड रिवर टनल से चीन के बो सागर में प्रवेश करेगी। आकाश ने सोचा, शायद हम भूमिगत नदी सुरंग के माध्यम से बच सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर बो सागर में लोट सकते हैं। जब जामशियाओ हो ड्रैगन किंग ची इसके अलावा आकाश एक अंतरिक्ष तत्व जादूगर था। जब तक वहां कुछ दरारी थी जहां भूमिगत नदी धै गई थी, आकाश इन स्थानों में कूद कर लोगों को दूसरे चोर तक तेलिपोर्ट कर सकता था। आकाश ने जामशियाओ को यह उल्लेक करते हाला कि उन में से बहुत सारे नहीं थे और वे केवल छोटे महासागर राक्षस थे। अंडरवाटर अंडरग्राउंड रिवर टंनल के धै जाने के बाद ओशन गौडली होर्डे ने वह मार्क छोर दिया था। चलो जल्दी करें और कमांडर हुआ को ढूंधें आकाश ने समुदरी राक्षसों में से कई उर सकते थे। विशालकाय शार्प जानवर गर्म हवा के गुबारे की तरहा लगातार गश्ट कर रहे थे। कम उचाई विशेश रूप से 5000 मीटर से नीचे ग्रीन इस्ट सी गौड के लिए प्रशन से बाहर थी। यह वह जगह थी जहां ग रिश्य लगभग शांदार था। घाटी में उतरने के बाद आकाश एक छाया पक्षी में बदल गया और उन लोगों के समोह के पास जाने वाला था जो चुपचाप चल रहे थे। अचानक बादलों के नीचे की किरने उसकी ओर बढ़ी और उनकी आखें जो लाल प्रकाश उत्सरजित कर रही थी, उसकी दिशा में घूरने लगी। क्या वे घाटी के लोगों के पीछे हैं? आकाश ने सोचा। नहीं, इसके बजाय उन्होंने मुझे ढूंद लिया। आकाश चौक गया। क्या ये स्टिंग्रे चाया तत्व के छिपाव को देख सकते हैं? आकाश वे सभी गुप तरीकों के प्रती समवेदनशील थे। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि घाटी में लोगों का समोह इतना साबधान था। आकाश ने प्राचीन जादूई पोर्टल खोला और एक डार्क नाइट द्रीम बीस्ट को बुलाया। कोई रास्टा सोचो और उन्ह योजन करने की आवश्चक्ता नहीं थी। उसने बस इसे प्राचीन जादू पोर्टल से बुलाया और इसे उन्स्टिंग्रेस को विचलित करने दिया। वह प्राचीन जादू पोर्टल के माध्यम से डार्क नाइट द्रीम बीस्ट को वापस बुला सकता था। इसलिए उ स्टिंग्रे गती के प्रती समवेदन शील थे। उन्होंने उस दिशा में पीछा किया जहां डार्क नाइट द्रीम बीस्ट भाग गया था। आकाश जहां था वहीं रुक गया और हिलने की हिम्मत नहीं हुई। छाया तत्व अभी भी अपना स्थान बता सकता है। यदि तब तक इंतजार किया जब तक कि सभी स्टिंगरे डार्क नाइट द्रीम बीस्ट का पीछा नहीं कर लेते। फिर उसने बहुत धीरे धीरे चलने की कोशिश की। मुझे इन महासागर राक्षसों को कम नहीं आकना चाहिए। उनमें से अधिकांश जो यहां आये थे वे ब प्राचीन जादूई पोर्टल खोला और उसे थाउजेंड ट्राइब एल्फ तौवर की याद दिलाई। कौन है भाई? कौन आ रहा है? एक आवाज गूंजी. आकाश स्थब्ध रह गया. उन्होंने उसे कैसे खोजा था? क्या उसका छिपाव सचमुच इतना ख्राब था आकाश ने चिपना छोर दिया और लोगों के समुह की ओर चल दिया. उसने एक पुराने परिचित को लंबी दाढ़ी और चहरे पर पुरानी जुर्रियों के साथ देखा. हाला कि वह अभी भी उर्जाबान दिख रहे थे. आकाश यह तुम हो. पैंड लाई ने आश्चर्य से कहा. कितना सुखद आश्चर्य है आकाश मुस्कुराया. अरे आकाश बहुत दिन हो गए. जियांग यू भीड को चीरता हुआ उसके पास दोड़ा. उन्होंने आकाश को जोर से गले लगाया. यहां उसे देखकर आकाश भी हैरान रह गया. हाला कि यह इतना असामान्य नहीं था. जियांग यू पैंग लाई का प्रत्यक्ष शिश्य था. यदि पैंग लाई यहां थे तो उनका टीम में होना असामान्य नहीं था. आप यहां पर क्या कर रहे हैं? आकाश ने असमंजस में पूछा. हम यहां एक निशिध जादूगर को बचाने के लिए आए है वह फस गया है. जियांग यूग एक प्रॉड महिला ने कठोरता से कहा. आकाश ने लगभग 30 साल की एक महिला को देखा. वह लंबीक पतली और सक्त चहरे वाली थी. उसने लोगों को यहां आभास दिया कि वह प्रभारी है. क्या सन्योग है? मैं यहां एक निशिध अगर को भी बचाने आया हूँ. आकाश ने मुस्कुराते हुए कहा. कठोर महिला आगे बढ़ी और जियान यूग के सामने खड़ी हो गई. उसकी आखे तेज थी. क्या आपको लगता है कि हम विश्वास करेंगे कि बचाव दल में केवल एक ही व्यक्ति होता है. यह मैं य धाटी में दाखिल हुआ तो शायद उन्होंने ध्यान दिया. हम्फ ये मेई अभी भी आकाश से साबधान थी. ठीक है मैं वादा करता हूँ कि अब कोई समस्या नहीं होगी. आकाश तुम यहां क्यों हो? पैंग लाई अभी भी आकाश के प्रती बहुत सौमय और मिलनसार थी. यह बिल्कुल पहले की बात है जब वह उनके चात्र हुआ करते थे. आकाश ने उत्तर दिया. ठीक है. मुझे एक महत्वपून और कठिन क्षण में एक मिशन मिला. मुझे खुशी है कि आप आये. पैंग लाई ने आकाश को एक तरफ खीच लिया. उसने अपनी आवा राक्षस बनने के बारे में क्या सोचते हैं? आकाश ने कड़वी मुस्कान के साथ उत्तर दिया. ओल्ड पैंग, सच कहूं तो मेरा एसेंस और अब लगभग खाली है और मैं अभी तक पिछली बार के सीक्वेल से उबर नहीं पाया हूँ. यह कोई आश्चर्य की बात नही थी कि जब पैंग लाई ने आकाश को देखा तो वह इतना उत्साहित हो गया. यह पता चला कि वह उम्मीद कर रहा था कि आकाश एक राक्षस में बदल सकता है. पैंग लाई अवाक थी. उसके चहरे से उम्मीद और खुशिक्त महोती जा रही थी. तो फिर तुम यहां क्य कर रहे हो पैंग लाई ने पूछा. आकाश को समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या उत्तर दे. उसने इस बारे में ध्यानपूरवक सोचा. क्या तांग जोम भी उम्मीद कर रहा था कि मैं एक राक्षस बन सकता हूँ और मिशन पूरा कर सकता हूँ. सच कहू तो इससे कोई फर अधिक महत्वपूर्ण है. मास्टर, जियान यू ने कहा, चुप रहो. मैंने कहा कि मैं केवल यही चाहता था कि रात्री राक्षस आये और तुम्हें उसका अनुसर्ण करने की आवश्चक्ता नहीं थी. मैं नाइट राक्षस को अकेले जोखिन लेने कैसे दे सकता हूँ? यह मेरा अनुबंधित जानवर है, जियान यू ने कहा, आप अपनी बिल्दी के बारे में चिंतित हैं, और आपको मेरी बिल्कुल भी परवाह नहीं है, है ना पैंग लाई ने गुस्से में कहा. मियाउ, रात्री राक्षस की परिचित आवाज घाटी के एक गहरे हिस्से स आई थी. आकाश ने आवाज का पीछा किया और काले जुते और दस्ताने पहने नाइट राक्षस को उनकी ओर भागते देखा. इसकी गती हमेशा की तरह हलकी और फुर्तीली थी. मियाउक नाइट राक्षसा जियान यू के कंधे पर बैठी और चादनी आखों से आकाश को उठा रही थी. आकाश ने अपना हाथ बढ़ाया और रातरी राक्षस को छुआ. यह छोटी काली योगिनी बिल्ली अभी भी बहुत मनमोहक थी. इसके पूरे शरीर पर काले बाल इसे महान और प्राचीन बनाते थे. आकाश को लगा कि इसके बजाए जियान यू नौकर थ और नाइट राक्षसा एक शांतचित लेकिन महान रानी थी. क्या अभी तक कोई सुराग मिला है? हम कमांडर हुआ को ढूंडने के लिए आप पर भरोसा कर रहे हैं. पैंड लाई ने कहा. नियाओ रातरी राक्षस ने उत्तर दिया. जियान यू की आखे चमक उठी. भवतह अतीत में एक छोटा परियटक आकर्शन था. राक्षस इसे नहीं पा सके, लेकिन रास्ते में स्पष्ट संकेत थे. वे इस रास्ते से गुजरे और उश्नक्ति बंधिय जंगल में लगभग एक दरजन किलोमीटर चले, तभी उनके सामने एक पहार दिखाई दिखा और पहाडों और पेडों से अवरुध नहीं था, तो उन्होंने पाया कि वे एक शंकुके आकार के ज्वाला मुखी के बहुत करीब थे. कुछ सक्रिय ज्वाला मुखीयों को पहचानना आसान था. वे चारों और देखकर और यह सुनिश्चित करके इसकी पहचान कर सकते थ कि इसके चारों और हरेभरे पौधे हैं या नहीं. यदि चारों और केवल नंगी चटाने थी, तो उन्हें सावधान रहने की आवश्चकता थी. ज्वाला मुखी अभी भी फट सकता है. उनके सामने शंकुके आकार के ज्वाला मुखी का भी यही हाल था. पहली नजर में ज्वाला मुखी ये चट्टानों पर हलका सा सफेद धुआ था. इसने शायद कुछ समय पहले ही लाल और गर्म मैगमा उगला था. हाला कि यह एक छोटा सा विस्पोर्ट लग रहा था. उनका गंतव्य शंकुके आकार का ज्वाला मुखी नहीं था, बलकि उससे अलग ज्वा एक परवत था. शंकुके आकार का ज्वाला मुखी उस परवत श्रिंखला से कहीं अधिक उचा था, जिस पर वे थे. उन्हें ऐसा महसूस हुआ मानो कोई विशाल प्राणी उन्हें पहाडी पर चड़ते हुए देख रहा हो. शंकुके आकार के ज्वाला मुखी से अचानक धीमी गड़गडा हट जैसी अजीब आवास आने लगी. कोई लाल गर्म वस्तु संखनित हुई और शंकुके आकार के ज्वाला मुखी के गड़े के साथ साथ सांप की तरहे पहाड के आधे उपर तक धीरे-धीरे बहती रही. कई लावा एक धारा की तरहे खड़ पहाड से नीचे बह निकले. कवर ढूंडो. अंदर कुछ है. पैन लाई की अभिव्यक्ति अचानक बदल गई. हर कोई पहाडी से नीचे उतरा और शंकुके आकार के ज्वाला मुखी की ओर पीठ करके एक जगह पर छिप गया. शंकुके आकार के ज्वाला मुखी से अचा पर गढ़े और दरारे बना सकते हैं. ऐसे बहुत सारे आग के गोले थे जो शंकुके आकार के ज्वाला मुखी की विभिन दिशाओं से उड़ रहे थे. कई सिर गढ़े से उपर उठे और उनकी लंबी गर्गने आग की लप्टों में हिल गई. वे विशाल और भयानक थे. आकाश ने उस पर नजर डाली. हालाकि यह दरजनों किलोमिटर दूर था, आकाश चिंता में गहरी सास लेने से खुद को नहीं रोक सका. वे सिर ज्वाला मुखी ये सापों के थे, जिनके पूरे शरीर पर पिघली हुई आग की शलके थी, और उनमें से बहुत सारे थे. इसा लगता है कि कुल मिलाकर पांच साप है. क्या वहाँ ज्वाला मुखी ये सापों का बसिरा है? आकाश ने पूछा. उनमें से प्रत्येक का सिर अलग-अलग था. कुछ के माथे पर एक भयानक नजर थी, कुछ के सिर पर एक ही सीन था, कुछ के बड़े-बड़े पंखे जैसे गलफडे थे, कुछ के पास जहरीला मुकुट था. ये ज्वाला मुखी ये साप सामान्य शासक स्तरके नहीं थे. उन्होंने जो डराने वाली आभा बिखेरी, वह स्ट्रेंज लंप स्क्विड किन की तुलना में कहीं अधिक मजबूत लग रही थी. मध्य हवा से एक अजीब ध्वनी तरंगाई. घने धुए के उपर, गहरे धात्विक शरीर वाला एक स्तिंगरे धीरे-धीरे ज्वाला मुखी ये सापों की ओर उडगया. यह इतना बड़ा था कि ज्वाला मुखी के उपर काले बादल जैसा लग रहा था. इसके खुले पंकों के नीचे अज बड़े सांप भी धीरे-धीरे शंकु के आकार के ज्वाला मुखी में लोट आए. आकाश ने भौहें सिकोर ली. स्तिंग्रे राजा कास्तर ग्रीन इस्ट सी गौर से कम नहीं होगा. सौभाग्य से वह हमेशा सावधान रहता था और ग्रीन इस्ट सी गौर को आकाश म पाने के लिए बहुत कुछ किया था. सावधान रहने वाली सबसे महत्वपूर्ण चीज आसमान में मौजूद वह चीज है. इसमें मजबूत पहचान क्षमताएं हैं और इसकी टाकत जबरगस्ट है, पैंग लाई ने सभी से कहा. यहां तक की छोटे स्टिंग्रे भी आका बड़े सापों के बारे में क्या आकाश ने पूछा? बहतर होगा कि हम उसे हम पर निशाना न बनने दें. अन्य था हम मर जाएंगे, पैंग लाई ने कहा. आकाश हैरान था. पान लाई ने कहा था, वह एक लेकिन वहां पांच साप थे. पैंग लाई ने आगे कुछ नहीं बताया. रातरी राक्षस ने मार का नित्रित्व किया, उसके बाद निशिध शहर के स्वामी आए. सभी के चहरों से पता चल रहा था कि वे अभी भी थोड़े घबराय हुए और असहर्स थे. फॉर्बिडन सिटी के लोगों के रूप में वे पहले से ही चीन के जादूग् कर सकते थे कि महासागर दानव उनका पता न लगा सकें. रातरी राक्षस सबको आगे बढ़ा रहा था. वे इच्छानुसार जादू का प्रयोग नहीं कर सकते थे, इसलिए उनकी प्रक्ती धीमी थी. शंकु के आकार के ज्वाला मुखी के पास के पहाडों से गुजरने के बाद वे एक लंबी चांदी नीली नदी वाली घाटी में प्रवेश कर गए. घाटी का भूभाग विशाल था और भूरे और चांदी की इमारतों वाला एक शहर था. शहर क्षतिग्रस्त नहीं हुआ था और अपेक शाकृत अच्छी तरह से सनरक्षित था. ऐसा शायद इ अपने ड्रैगन सेंस का उपियोग दूर के पहाड सहित आसपास के वातावर्ण का निरिक्षन करने के लिए किया, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि महासागर राक्षसों या हंटर डटी राक्षसों का कोई निशान न हो. तुम सब पहाडी चोटियों पर जाओ और दूश्मन पर नजर रखो. यदि महासागर राक्षसों के बारे में कोई खबर है, तो आपको तुरंथ हमें एक संकेत भेजना होगा. समझना, पैन लाई ने कई शाही जादूगरों को निर्देश दिया. ये सभी शाही जादूगर मध्यम आयू वर्के थे. उनमें से कु जादूगरों ने तीन पहाडों पर कबजा कर लिया, जहां से सिल्वर ब्लू वैली शहर दिखाई देता था. चलदर, पैन लाई ने कहा, स्क्रॉल आफ डॉन जो हम लाए हैं, वह कमांडर हुआ को तेजी से ठीक करने में सक्षम होना चाहिए. रॉयल मैजेस का मिशन कमां उपचार पधती उकेरी गई थी. इस पर निशिद्ध भाशा को पढ़कर वे उन में से किसी एक पर शुद्ध महान उपचार जादू लागू कर सकते थे. यहां तक कि एक निशिद्ध जादू कर भी थोड़े समय में जीवनकारियों मानसिक स्थिती को बहाल कर सकता है और पांटेन स्क्वाइर के चारों और उँची इमारते थी. फांटेन स्क्वाइर का फश सपार टायलों का नहीं बलकि पारगरशी अर्धनीले टेंपरड ग्लास के अंगिनत टुक्रों का था. जब उन्होंने कार्श के फश को देखा, तो उन्होंने देखा कि हेकसागोनल फ फवारे के साथ कुछ चक्कर लगाए। थोड़ी देर बाद उसने फवारे के साफ पानी से एक सैन्य दस्ताना उठाया। दस्ताना बहुत पतला था और उस पर खून लगा हुआ था। यहां अध्यात था कि वह इस फवारे में कितनी देर से भीग रहा था। कमांडर हुआ क कहा है जब ये मेंने सैन्य दस्ताना देखा तो वह थोड़ी चिंतित हो गई। रातरी राक्षस को एक सैन्य दस्ताना मिला लेकिन कमांडर हुआ का कोई निशान नहीं था। क्या वह कमांडर हुआ का खून है जियांग यू फुसुसाए। रातरी राक्षस ने सिर हिलाया कमांडर हुआ खूनी सैने दस्ताना यहां क्यों फिंकेगा क्या यह महासागर के राक्षसों को भ्रमित करने के लिए है पैंग लाई ने कहा मेरी राय में हम शायद एक जाल में फस गए हैं आकाश ने कहा ठीक उसी समय कई पहाडों पर अलग-अलग दिशाओं में सिगनल दिखाई दिये निशिध जादूग्रों जो निगरानी में थे ने ये संकेत भीजे थे पैंग लाई का चहरा काला पड़ गया क्या ऐसा हो सकता है कि यह साइरन द्वारा बिचाया कया जाल हो वे जानते थे कि मनुष्य कमांडर हुआ को बचाने के लिए विशेशग्यों को भेजेंगे इसलिए उन्होंने जानबूच कर मानव सेना को इस जाल में भंसाने के लिए ब्लैक क्लॉस अमराट के खिलाफ लड़ाई के दौरान कमांडर हुआ द्वारा छोड़े गए एक खूनी सैने दस्ताने को गिरा दिया ये खूनी महासागर राक्षस चल दर पैंग लाई चिल लाया ये मेंने नाइट राक्षसा की ओर देखा रातरी राक्षस निर्दोश था उसे कैसे पता चला कि यह एक जाल था इसने केवल गंध का अनुसर्ण किया था रात राक्षस जियांग्यू ने नाइट राक्षसा को गले लगाया उसने उसके छोटे से सिर को छुआ और उसे सांटवना दी कोई बात नहीं मुझे विश्वास है कि आपको कमांडर हुआ मिलेगा मियाउ ऐसा लग रहा था जैसे वह जियांग्यू को कुछ और बता रहा हो जियांग्यू ने ध्यान से सुना फिर उसने इधर उधर खोजना शुरू किया यह स्पष्ट नहीं था कि वह क्या ढून रहा था महान जादूगर जिन्हें पहाडों में दुश्मन पर नजर रखने का काम सौपा गया था गंभीर चहरों के साथ लौट आए प्रमुख हम धिरे हुए है पश्चिम में हंटर डर्टी डेमन्स की एक सेना है स्टिंगरे सेना दक्षिन से आ रही है उत्तर में कुछ बड़े राक्षस हैं और वे आ रही है तीन महान जादूगरों ने सूचना दी पैंड लाई का चहरा गंभीर हो गया उन्होंने सिल्वर ब्लू वैली शहर के आसपास के इलाकों का अवलोकन किया प्रमुख आप किसका इंतजार कर रहे हैं जल्दी करो और तुरंत हमला करने के लिए एक जगह चुनो ये में ने कहा घबडाए नहीं जल्दबाजी करने और बेतर तीब धंग से हमला करने के बजाए यहां हेवनली बॉट्टल माजिक फॉर्मेशन स्थापित करना बहतर है फिर हम भागने का मौका तलाश सकते हैं क्या तुम तीनों ने वही किया जो मैंने तुम्हें पहले विशेश रूप से कहा था पैंग लाई ने तीन शाही महान जादूग्रों से पूछा तीनों शाही महान जादूग्रों ने सिर हिलाया महान पैंग लाई का चेहरा थोड़ा नरम हो गया ये मेई तुम जाकर नदी से थोड़ा पानी ले आओ सुनिश्चित करें की जल स्रोत बाधित न हो चार दिशाओं के रक्षकों आप लोग तुरंत वाली सिटी के प्रवेश द्वार पर जाएं जो चौराहा बिंदू है सुनिश्चित करें की आप इसका बचाव करें बाकी लोग शहर पर हमला करते हैं आदेश देते समय पैंग लाई दुर्जे दिखाई दी वह तुरंत एक बूढे और सज्जन व्यक्ति से युद्ध में ठके हुए अनुभवी व्यक्ति में बदल गया उनके स्थिर आदेशों और अत्यंत तीवर फोकस ने दूसरों को प्रेरित किया आकाश ने पैंग लाई को कभी इस तरह नहीं देखा था अधिकाश समय पैंग लाई बड़ी टोपी पहने एक बूढे सौमे प्रफेसर थे वह ज्यान से परिपूर्ण था लेकिन अब तक उसके पास कोई शक्ती नहीं थी आकाश ने प्रमुख रोयल ग्रेट मैच की प्रशंसा की थी पैंग लाई ने चौराहे की सडक के बीच में खड़े होकर कुछ जादू किया वह देश में एक प्रसिद्ध फॉर्मेशन जादू गर था और आकाश हमेशा फॉर्मेशन के गहन अर्थ में कमजोर रहा था वह गठन के बारे में कुछ नहीं जानता था स्वर्गिय बोतल जादू संरचना क्या है आकाश ने अपने बगल में जियांग यू से पूछा जियांग यू अनुपस्थित दिमाग वाला था वह अभी भी इधर उधर देख रहा था तुम क्या ढून रहे हो आकाश ने फिर पूछा रात राक्षस ने कहा कि खूनी दस्ताना ही एक मात्र ऐसी चीज नहीं थी जिसकी गंधा रही थी कुछ और होना चाहिए जियांग यू ने उत्तर दिया पहाडों से अजीब सी आवाजें आने लगी पहले तो वे इतने तेज नहीं थे लेकिन आवाज अपने आप बढ़ती गई और तेज हो गई शिकारी गंदे राक्षस पहाड की दिशा से आ रहे थे समुदरी दानवों में हंटर डर्टी दानव एक विशेश प्रजाती थी वे जितने चोटे थे उतने ही अधिक दुष्ट प्रतीत होते थे हंटर डर्टी डेमन्स की विशाल सेना में वे कुछ पतली और भयंकर परचाईयों को असंभव गती से चलते हुए देख सकते थे वे केवल बड़े खंडों के बराबर थे लेकिन उनसे निकलने वाली आभा भयाभः थी उन्होंने सिलवर ब्लू वैली शहर को घेर लिया और उनमें से कई घाटी की उचाईयों और खड़ी जमीन से सीधे हमला करने के लिए पहले ही पीछे की ओर चक्कर लगा चुके थे हंटर डर्टी डेमन्स जैसे समुदरी दानवों के लिए यहां तक की सबसे निचले स्टर के हंटर डर्टी डेमन्स के पास सरदार स्टर के प्राणियों की ताकत थी ऐसा इलाका उनके हमलों में बाधा नहीं डाल सकता था क्योंकि वे कीडों की तरहे तेज पंजे के साथ खड़ी चट्टान की दिवारों पर चड़ सकते थे वे नहीं आ सकते जियां यू ने कहा वे क्यों नहीं आ सके आकाश को लगा कि आइस क्लॉ हंटर डर्टी डेमन्स ने शहर की सड़कों पर कदम रफ दिया है गठन शुरू करो पैंग लाई चिलाया तारों की धूल जैसी स्वपनिल और सुन्दर रोशनी का एक बड़ा समोह अचानक तीन पहाडों से चमक उठा जहां कुछ खशन पहले जादूगर रहे थे जदी उन्होंने बारीकी से देखा तो उन्हें प्रकाश में अंतरनेहित विभिन आकरितियों के अंगिनत शुने क्रिस्टल मिल सकते थे उनके किनारों और कोनों ने बहुत सारे रंगों को अपवर्तित कर दिया और इंद्रिशमान रोशनी ने सिल्वर ब्लू वैली शहर को पूरी तरह से ढख दिया रोशनिया तेज थी वे पारदर्शी नहीं थे वे लगातार उर्जा को अवशोशित कर रहे थे और धीरे धीरे ठोस चीनी मिक्टी के बर्तन में संधनित हो रहे थे अधिक से अधिक शूनी प्रिस्टल थे उन्हें रोशनी में एक बेहत कड़ी संग्रचना में व्यवस्थित किया गया था उनके द्वारा जारी की गई लाइटे भी बदल गई थी आकाश की दिशा से यह विशाल पारभासी रंके चीनी मिक्टी के बर्तन की तरहे लग रहा था जिसने सिल्वर ब्लू वैली शहर के पूरे दूसरे हिस्से को लपेट लिया था साथ ही अन्य दो स्थितियों में रोशनी भी समान ठोस चीनी मिक्टी के प्रताश को अपवर्तित करती है बनी हुई दो साइड लाइटें सिर्फ हाइपर बोलाइड्स थी जो की असंबध रूप से अंदर की ओर थी आखिरकार सिल्वर ब्लू वैली शहर के संकियन प्रवेश द्वार पर एक विशाल सिरेमिक बोतल का मुह बन गया सौन फियाओ ने उच्छुकता से आसमान से जमीन पर स्थिती को देखा उन्हें उनका समर्थन करने के लिए नीचे उतरने में बहुत देर हो चुकी थी काले स्टिंग्रे ने शहर पर एक भयानक बादल बना दिया जिससे ग्रीन इस्ट सी गौड के लिए नीचे उड़ना असंभव हो गया इससे पहले कि सौन फियाओ की द्रिष्टी अवरुद्ध हो जाए उसने एक द्रिष्ट देखा जिसने उसे आश्चर यचकित कर दिया पूरा सिल्वर ब्लू वैली शहर अचानक चकाचौंध हो गया जैसे की एक विशाल चीनी मिक्टी की रोशनी वाली बोतल के अंदर विचार देखा गया एक बोतल जो पूरे शहर को समा सकती है सौन फे याउने ऐसा जादू पहले कभी नहीं देखा था लेकिन इससे उसे थोड़ा और सहज महसूस हुआ कम से कम महासागर के राक्षस आकाश और अन्य को हर तरफ से नहीं धेरेंगे उसे राक्षसों पर आवेक पूर्वक हमला करने के बजाए अंदर फंसे लोगों के समूह को बचाने के अन्य तरीकों के बारे में सूचना पड़ा बोतल में सिल्वर ब्लू वैली सिरी थी बोतल जमीन पर पड़ी थी मुष शहर के प्रवेश द्वार से ढखा हुआ था और बोतल का निचला भाग शहर के पिछले हिस्से से ढखा हुआ था बोतल का निचला हिस्सा आम तोर पर सबसे मोटा और सबसे मजबूत हिस्सा होता था आकाश ने Ice Claw Hunter Dirty Demons को विशाल बोतल के रंगीन तल में फिसलते हुए देखा उनके पंजे तूट गए लेकिन वे बोतल की सतह को खरोंच तक नहीं सके आकाश समझ गया कि पैंग लाई ने उसे पीछे के दुश्मनों को नजरंदाज करने के लिए क्यों कहा था ऐसे अतुलनिय शक्तिशाली एक वेरियस मैजिक फॉर्मेशन के साथ उन्हें पीछे से हमला करने वाले दुश्मनों के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी बोतल की घुमावदार सतह पूरी संग्रचना का सबसे कमजोर हिस्सा थी लेकिन घुमावदार सतह को तोड़ने के लिए महासागर के राक्षसों को भी स्वस्थ होने की आवश्चक्ता थी वे एक थोस बोतल में प्रतीत होते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुश्मनों की संख्या कितनी बड़ी थी और वे कहां से आये थे अगर वे उन पर हमला करना चाहते हैं तो उन्हें बोतल के संकीन मुह से गुजरना होगा क्या अच्छा गठन है आकाश पैंग लाई की और भी अधिक प्रशनसा किये बिना नहीं रह सका उन्होंने अपने ज्यान की कमी पर अफसोस जताया यदि उसने यह संरचना पहले ही सीख ली होती तो उसे बड़ी संख्या में दुश्मनों का सामना करने की चिंता नहीं होती तीन महान जादूगर पहले से ही बोतल के मुह की रखवाली कर रहे थे एक वेरियस मैजिक फॉर्मेशन एक सामरिक जादूई फॉर्मेशन था कोई सुरक्षात्मक बाधा नहीं इसका उद्देश्य जादूगरों की एक छोटी सी टीन को चारों और से घिरने से रोकना था इस तरह वे केवल एक ही दिशा के दुश्मनों से निपटने पर ध्यान केंद्रिक कर सकते थे दुश्मन अभी भी बोतल के मुह से अंदर आ सकता था इसलिए लड़ना अप्रिहार्य था महासागरिय दानव पीछे नहीं हटेंगे उन्होंने कई बार बोतल को तोड़ने की कोशिश की लेकिन वे उस पर खरोच तक नहीं लगा सके उन्हें धीरे धीरे प्रवेश द्वार पर एक खुला स्थान मिला लेकिन प्रवेश द्वार छोटा था इसलिए एक समय में कई समुदरी राक्षस प्रवेश नहीं कर सकते थे तक्राना अचानक बगल से जोर की आवाज आई बोतल के किनारे पर अजीब गांठों वाले कई जाल लिपते हुए हैं तंबू की ताकत आश्चर यजनक थी इसके हर हमले से आसपास के पहार कामपने लगते थे सिल्वर ब्लू वैली शहर भी थोड़ा कामप उठा यह फिर से वही प्राणी है आकाश ने स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग को पहचान लिया अजीब गांट स्क्विड किंग बोतल की दीवार पर चड़ने लगा इसके लंबे और मुलायम शरीर ने तुरंट ही हेक्सागोन फांटेन स्क्वायर के शीर्ष को ढख लिया जब वह उपर चड़ गया तो उसके कई तंबू फैल गए और बोतल के निचले आधे हिस्से से कसकर चिपक गए स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग ने बोतल को कुचलने के लिए अपनी पूरी ताकत लगानी शुरू कर दी यह अपनी उर्जा बर्बाद कर रहा है जियान यू बहुत शांत दिख रहा था और अपने सिर के उपर मौजूद राक्षस से भैभीत नहीं था जो एक इमारत से कई गुना बढ़ा था आकाश बोतल की रोशनी पर ध्यान दे रहा था और उसे बोतल पर अभी तक कोई दरार नहीं मिली स्ट्रेंज लंप स्क्विड किंग ने बोतल पर हमला करने के लिए स्टील को पिघलाने वाले जहर सहित विभिन तरीकों का इस्तमाल किया लेकिन यह सताय को खरोंच भी नहीं सका अजीब गांट स्क्विड किंग गुस्से में था इसने आकाश की ओर घूर कर देखा अरे इंसान क्या तुम्हें लगता है कि अंदर चिपना सुरक्षित है जब मैं अंदर चड़ूंगा तो तुम्हारा गला घूंट दूंगा आकाश के मन में एक अजीब आवाज गुंजी आवाज स्त्रीवत और तीखी थी यह क्रूर और पागलपन भरा लग रहा था आकाश चौक गया ती स्क्विड किंग बात कर सकता है क्या बक्वास है? क्या यह मानव भाशा समझ सकता है? नहीं, बस ऐसा नहीं है यह एक प्रकार का मानसिक संचार था भले ही आकाश ने कोई आवाज नहीं सुनी अजीब गांठ वाले स्क्विड किंग ने टेलीपैथिक माध्यम से अपने संदेश उसके दिमाग तक पहुचा दिये अंदर आओ और मैं तुम्हें मार डालूंगा हमारे पास एक प्रकार का भोजन है जिसे स्क्विड स्कूवर्स कहा जाता है जिसे सलाद और बीबी क्यू सॉस के साथ पकाया जाता है अगर यह ताजा हो तो इसका स्वाद और भी अच्छा होता है अंदर आओ और मैं तुम्हें जिंदा भून दूंगा आकाश ने स्क्विड किंग को गाली दी यह तुम्हारा बहुत साहस है तुछ इनसान अब बाहर आओ मैं अपने आदमियों से कहूँगा कि वे रास्ते से हट जाएं और तुम्हें व्यक्तिकत रूप से मार डालें स्क्विड किंग ने गुस्से से कहा क्या आपको लगता है कि मैं बेवकूफ हूँ हिम्मत है तो अंदर आओ मैं अपने साथियों से कहूँगा कि वे एक तरफ खड़े हो जाएं और अकेले ही तुम्हें मार डालें क्या आप सच मुझ सोचते हैं कि आप महासागर के राक्षसों के बीच एक शासक हैं क्योंकि आपके पास इतनी शक्ति है मैंने सूचा था कि आप और आपकी भीड ने स्वयंको प्रिथवी का सरवोच शासक घोशिक किया है आप अपने आपको ओशन गौडली होड़े कहते हैं और आप हर दूसरी जाती से बहतर हैं है ना हाँ हाँ क्या बाकी इश्वरिय गिरोह भी आपकी तरह है मूर्ख है क्या आप जानते हैं आमने सामने लड़ने का मतलब क्या होता है जब मनुष्य एक दूसरे के साथ संघर्ष में होते हैं तो यह एक अलिखित नियम है कि वे एक दूसरे से लड़ते हैं और दूसरों को हस्तक शेप करने की अनुमती नहीं है यह एक उचित लड़ाई है अन्यथा हस्तक शेप करना और धोखा देना शर्म की बात है और क्या गंदे और घ्रेनित समुदरी राक्षस इस सभ्य और महान तरीके से लड़ते हैं तुम इस दुनिया में सिर्फ तुछ प्रानी हो और नहीं जानते की सही तरीके से कैसे लड़ना है क्या आप जानते हैं कला क्या है क्या आप जादूगर के कोर से अवगत हैं आकाश ने स्क्विड किंग को गाली देना जारी रखा स्क्विड किंग गुस्से में आ गया और उसने कुम्भ राशी पर अपने तंबू से जोर से प्रहार किया कुम्भ अत्यंत कठोर था और वह उसे खरोच भी सकता था यदि उसका वश चलता तो वह आकाश को अवश्य ही अपने दातों से चीर देती इस बीच जियांग्यू ने आश्चर्य से आकाश को देखा रात्री राक्षस भी उतना ही स्तब्ध था उसका जबड़ा गिर गया जिससे उसकी छोटी बिल्ली के दान और जीब दिखने लगे जियांग्यू और नाइट राक्षसा दोनों प्रभावित हुए आकाश पहले से ही प्रभावशाली था क्योंकि जब वह स्कूल में था तब उसने पूरी राष्ट्रिय टीम के साथ बहस की थी लेकिन उन्होंने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि वह स्क्विड किन के साथ बहस करेगा स्क्विड राजा क्रोधित हो गया इसने कुम्भ राशी के टोंटी पर हिंसक तरीके से हमला किया कुम्भ की अर्चन संकीन थी यह सीमित क्षेत्रों वाली एक घाटी के प्रवेश द्वार के बराबर था और प्रवेश द्वार पर हंटर डर्टी डेमन्स और स्टिंग्रे लीजन की भीर थी उन्होंने अपनी संख्या से कुम्भ की अर्चने दूर कर दी थी और एक भी कमी नहीं छोडी थी यह कहना अतिशुक्ती नहीं होगी कि महासागर के राक्षस प्रवेश द्वार पर एक पहाड में धेर हो गए थे स्क्विड किंग ने अपने जाल से हंटर डर्टी डेमन्स और स्टिंग्रे लीजन को हटा दिया इसने अपने लिए मार प्रशस्त करने के लिए अपने भयानक जालों से महासागर के राक्षसों को दूर फेंक दिया उसके बाद यह रोश में टोंटी के माध्यम से कुम्भ राशी में घुस गया चुंकि एक वेरियस ब्लू रिवर सिल्वर वैली के पूरे हिस्से को अपने कबजे में ले सकता था इसलिए इसकी अर्चन वास्तव में बहुत संकीर नहीं थी जब स्क्विड किंग ने अर्चन के माध्यम से अपना रास्ता बनाया तो उसने तीन शाही महान जादूगरों को नजरन्दाच कर दिया और आकाश पर हमला कर दिया सावधान रहें यह एक अधिपती है पैंग लाई चिलाया आमतौर पर ऐसे दुरजे शत्रू को हराने के लिए जदूगर साथ-साथ काम करते थे चार संरक्षक जदूगर इससे लडने के लिए अच्छी तरह से तयार थे पैंग लाई के नेत्रित्व में चार संरक्षक जदूगर उतकृष्ट थे वे सरवोर्चस्तर के जादूगर थे जिन्होंने चार तत्वों में अपनी साधना पूरी कर ली थी इसलिए वे शासक्स्तर के महासागर राक्षसों में से सबसे मजबूत का भी सामना कर सकते थे हाला कि स्क्विड किंग को किसी भी जादूगर में कोई दिल्चस्पी नहीं थी यह बस शहर के केंदर की ओर चार्ज हुआ इसे रोको इसे हमारे पीछे मत पढ़ने दो चार संरक्षक जादूगरों में से एक ने कहा नेले बालो वाली महिला दानव और गहरे समुदर में छिपकली वाली ड्रैगन दानव से ना आ रही है शासक स्तर के शिकारी गंदे दानव से सावधान रहें वह लालनीले सिर्वाला पैंग लाई ने भौहें चढ़ा दी यह सपष्ट था कि चार अभिभावक जादूगर एक साथ इतने सारे महासागर राक्षसों का सामना नहीं कर सकते थे पैंग लाई को व्यक्तिगत रूप से स्क्विड किंग का सामना करना पड़ा आकाश ने कहा पुराना दर्द इसे मुझ पर छोड़ दो यह मेरे लिए आ रहा है आप ऐसे समय में भी मजाग क्यों कर रहे हैं? आप युवाओं को जब तक संभव हो भाग जाना चाहिए यह मेई की आवास कुम्भ राशी के नीचे से आई आकाश उसकी ओर मुड़ा तभी उसे एहसास हुआ कि वह महिला जादुगर्नी नदी के जरने के पास खड़ी थी नदी शहर के केंदर से पहाडी घाटी से होकर समुदर कक बहती थी नीली चादी की नदी वह धुरी थी जो शहर और कुम्भ को जोड़ती थी यह सपश्ट था कि जादुई संग्रचना में नदी का प्रमुख स्थान था यह मेई की ताकत पैंग लाई के बाद दूसरे स्थान पर थी इसलिए वह अपना पद नहीं छोड़ सकती थी यह मेई उस पर भरोसा करो वह डिंगे हाकने वालों में से नहीं है पैंग लाई ने यह मेई से कहा पैंग लाई यह एक बहुत ही शक्तिशाली शासक्स्तर का दानव है जिसे चार संरक्षक जादुगर भी सामना करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं फिर भी आप युवा जादुगर को इसे अकेले लेने की अनुमती देते हैं क्या आप पागल हैं हम उसे मरने नहीं दे सकते यह मेई चिलाया वह चिंतित थी स्थिती गंभीर थी आप अपने पदपर बने रहें और बाकी मुझ पर छोड़ दें पैंग लाई ने द्रिड़ता से कहा यह मेई नाराज थी यह यह मेई मदब करने पर जोर देती तो कुम्भराशी की ताकत काफी कम हो जाती और उसके साथियों का जीवन खत्रे में पढ़ जाता यहां तक की कमांडर हुआ पर भी प्रतिकूल प्रभाव पढ़ेगा उसने उन भयानक चीजों की कलपना करते हुए अपनी आखें बंद कर ली जो घटित होने वाली थी इस बीच आकाश सेंट्रल हेकसागोनल फांटेन स्क्वायर पर स्क्वायर एवेन्यू का सामना कर रहा था स्क्वायर एवेन्यू विशाल और शांदार था सडक के किनारे कई उची इमारतें और मौल थे इमारतें अमेरिकी स्थापत्य शैली में बनाई गई थी हाला कि जब स्क्विड किंग ने यहां अपना रास्ता बनाया सडक के किनारे की इमारतें ढह गई वे जमीन पर गिर पड़े सडको के किनारे की इमारतें ऐसी लग रही थी जैसे उन्हें बम से उड़ा दिया गया हो यह देखने में भयानक था जियान यू पीला दिख रहा था वह ऐसे राक्षस का सामना नहीं करना चाहता था गधे का छेद यदि यह सच नहीं होता कि समुदर के नीचे कोई रोशनी नहीं है तो आप जैसे बदसूरत राक्षस को संतान पैदा करने के लिए कभी कोई साथी नहीं मिलेगा वापस जाओ और समुदरी बंदर के साथ एक कमीने को तयार करो मैं तुम्हारा वध नहीं करना चाहता और तुम्हारी प्रजाती को विलुप्ध होने की ओर नहीं ले जाना चाहता हमें स्वादिष्ट स्क्विड व्यंजन खाना पसंद है आकाश को प्राणी को उत्तेजित करते देख जियान यू लगभग बेहोश हो गया यहां आवेश में आ रहा है क्या आप शाप देना बंद कर सकते हैं ताकि वह कम से कम आप पर कुछ दया करे मैं तुम्हें मार दूँगा मैं तुम्हें मार दूँगा मैं तुम्हें मार दूँगा स्क्विड किंग क्रोधित था इसने खिलोनों के ब्लॉकों की तरहे इमारतों पर अपने तंबो पटक दिये जैसे ही आकाश उसे उकसाता रहा उसने धीरे-धीरे अपनी कमर पर टोटेम ओर्ब की ओर हाथ बढ़ाया टोटेम ओर्ब मंद रोशनी में चमक रहा था भयानक कोहरे का एक टुकड़ा उसमें से फैल गया और धीरे-धीरे फवारा चौक शेतर को घेर लिया स्क्विड किंग क्रोधित हो गया कुम्भराशी के अंदर रहते हुए भी इसे अपने शत्रु का भय नहीं था एक शक्तिशाली शासक्स्तर के राक्षस को मारने के लिए मनुष्य बहुत कमजोर थे कोहरा घना हो गया और कुम्भराशी का निचला हिस्सा मुश्किल से दिखाई दे रहा था उन्होंने बमुश्किल कोहरे के बीच में एक विशाल और लंबी आकरती को प्रकट होते देखा जियां यू इसे देखने में सक्षम होने के लिए आगे बढ़ा उसने एक उची इमारत की कांच की दीवार पर सांप के शरीर का एक हिस्सा देखा जब उसने पीछे मुर कर देखा तो उसने देखा कि उसके पीछे इमारतों के बीच सांप का एक लंबा शरीर रेंग रहा था यह सांप इतना विशाल कैसे हो सकता है ब्लैक टोटेम सांप इसे नश्ट करो आकाश ने व्यंगे किया इलाके में जहरीला कोहरा चाया हुआ है स्क्विड किंग के ब्लैक टोटेम स्ने केक शेतर में घुसने के बाद ही उसे एहसास हुआ कि वह आकाश के जाल में फस गया है हाला कि स्क्विड किंग अपनी अजे ताकत के कारण घबराया नहीं इसने अनिच्छा से आकाश की ओर देखा और अपने शक्तिशाली तंबो को स्क्वायर एवेन्यू पर पटक दिया वह आकाश को टुक्रे टुक्रे कर देना चाहता था इस बीच आकाश अपनी जगहे पर स्थिर खड़ा रहा काले टोटेम सांप ने हमला कर दिया इसके तंबो आकाश तक पहुचने से पहले इसने स्क्विड किंग के तंबो पर अपनी पूच घुमाई फिर ब्लैक टोटेम सांप ने स्क्विड किंग पर जोरदार प्रहार किया जिससे एक जोरदार जटका लगा Squid King इमारतों पर दुरगट नागरस्त हो गया इमारतें धूल में बदल गई Black Totem Snake की ताकत Squid King के बराबर थी Black Totem सांप Squid King से बड़ा था Black Totem सांप इमारतों के बीच चला गया और Squid King के पास पहुंचा इसने खुद को स्क्विड किंग के चारों और लपेट लिया और निचोड लिया स्क्विड किंग को अपने तंबू को हिलाने में कठिनाई हो रही थी ब्लैक टोटेम सांप ने स्क्विड किंग के राक्षसी मास के एक बड़े हिस्से को काट लिया स्क्विड किंग की स्याही का नीला खून निकल कर इमारतों पर बिखर गया जब खून इमारतों और फुटपाथों पर गिरा तो वे पिखलने लगे Squid King का खून Black Totem Snake की तवचा पर लग गया लेकिन इसके तराजू बहुत सक्त थे और किसी भी प्रकार के जहर के प्रती अभेद्य थे वास्तव में Black Totem साम्त का जहर Squid King से अधिक धातक था यही कारण है कि उसने राक्षसी जानवर को काटने का फैसला किया था Squid King ने संधर्श किया इसके Tentacles अक्सर लडाई में फायदे मंद होते थे क्योंकि दुश्मनों को आमतोर पर Multiple Tentacles से लड़ना बहुत मुश्किल लगता था हालाकि Black Totem साम्त ने उसके सिर शरीर और तंबू को अपने साम्त के जादू से बांध दिया था Squid King खुद को Black Totem साम्त से मुक्त नहीं करा सका विशैली सर्प गैस हवा में व्याप्थ हो गई यदि Squid King बहुत लंबे समय तक जहरीली गैस से भरे Black Totem स्नेक के ख्षेतर में फंसा रहता तो Squid King कठोर हो जाता और परिगलन से मर जाता बहुत अच्छा बड़े आदमी इसे सास लेने का मौका मत दो उसे मार आकाश ने कहा आकाश की आवाज सुनकर Squid King और अधिक क्रोधित हो गया यह घ्रेनित और बेशर्म इनसान के जाल में फस गया था एकल युद्ध, सभ्य लड़ाई और जादूगर की संहिता सब बगवास थी गांठें फट गई, जिससे छोटे-छोटे जहरीले कांटे दिखने लगे जैसे ही गांठें फूटीन, Squid King छोटा हो गया और उसने अपने जालों से Black Totem सामप पर हमला कर दिया शासक स्तर के महासागर राक्षसों में Squid King सबसे शक्तिशाली था इसे मारना कोई आसान काम नहीं था Squid King सिकुड गया और उसके गांठदार कांटे तेजी से बढ़ गए वह जल्द ही कांटों से ढखे समुदरी अर्चिन में बदल गया संकट के समय अपने रक्षा के लिए एक कोमल शरीर वाले प्राणी को समुदरी अर्चिन में बदलने की कलपना करना कठिन था शायद Squid King और उसकी प्रजाती अकसर अन्य विशाल समुदरी जीवों का शिकार होती थी वे विक्सित हो गए थे और खुद को सिकोरने उसकी गांटों को फोरने और कांटों को उगाने के लिए अनुकुलित हो गए थे आमतोर पर ब्लैक टोटेम साप के तराजू अविनाशी होते थे हालाकि Squid Kings Lumpthorn विचितर थे अंतिन बिंदू इतने तेज थे कि यह किसी भी कठोर वस्तू को आसानी से छेज सकता था ब्लैक टोटेम साप कोई अपवाद नहीं था इसने स्क्विड सी अर्चिन राक्षस को निचोड़ना बंद कर दिया ब्लैक टोटेम सांप ने अपने लंबे शरीर को धीला करना शुरू कर दिया और स्क्विड सी अर्चिन मॉंस्टर ने मौके का फाइदा उठा कर खुद को इससे मुक्त कर लिया स्क्विड किंग तेजी से गैप से बाहर निकल गया इसके कठोर गांठदार कांटे नरम हो गए और अंतराल से फिसल गए सडके इसके अवशेशों से भर गई मुलायम वस्तु का एक गोला हिल रहा था ऐसा लग रहा था जैसे कोई चबाया हुआ बबल गम फर्ष पर लुढक रहा हो उसका रंग विचित्र था और शरीर विशाल था विकरत स्क्विड किंग का पीछा करने के लिए बलाक टोटेम सांप इमारतों पर घूमता रहा जब भी बलाक टोटेम स्नेक ने हमला किया Squid King पूरी तरह से सशस्त्र हो गया और उसके नरम गांट कांटों को सक्त कर दिया इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि Black Totem साम्पने उस पर क्या थुका Squid King उसके जहर से प्रतिरक्षित था Squid King भागना चाहता था उसे पता था कि उसका ब्लैक टोटेम स्नेक से कोई मुकाबला नहीं है। यह बहुत लापरवाह था और घ्रेनित मानक के जाल में फस गया था। आकाश ने स्क्विड किंग का पीछा किया। उसने कई शक्तिशाली जादूई शक्तियों से उस पर हमला किया। हाला कि स्क्वि स्क्विड किंग अपनी महासागर दानव सेना को सुद्रधी करण के रूप में लाएगा और उसकी सेना उन पर हावी हो जाएगी। इसे मारना बहुत मुश्टिल हो जाएगा। आकाश तुम स्क्विड किंग को छड़ी से नहीं मार सकते। तुम्हें इसे काटना होगा। जियांग यू ने सुझाव दिया। लेकिन अराजपता तत्व के लिए मेरी खेती का स्तर बहुत कम है। मुझे नहीं लगता कि मैं स्क्विड किंग को मार सकता हूँ। आकाश ने थोड़ी शर्मिंदगी के साथ कहा। तब जियांग यू के बोलने से पहले शहर के बाहर ह कमपा देने वाली रोशनी चमक उठी। रोशनी सामान्य तेज काटने वाली जादूई शक्ती से कहीं ज्यादा तेज थी। यह टाइटन की स्वर्गिय तलवार की तरह थी। तलवार की सतह इतनी पतली थी कि वह एक ही जटके में किसी भी चीज को विभाज़त कर सकती थी इससे पहले की आकाश और जियान यूहोश में आते स्क्विड किंग का कोमल शरीर कई टुक्रों में कट चुका था। इसे इतनी सफाई से काटा गया था कि किसी को भी लगा कि स्लैशर कोई बेहत कुशल शेफ है। आकाश हैरान था। वह पीछे मुडा और देखा कि उसके पीछे का आधे से ज्यादा शेहर तीन टुक्रों में बंट गया था। आकाश ने उस व्यक्ती की ओर देखा जिसने जादू किया था। उसने पैंग लाई को भूरे सफेद वस्तर में देखा और उसकी दाढ़ी लहरा रही थी। उसने जानलेवा इरादा फैलाया। जानी से मरने से इंकार कर दिया। आकाश ने ब्लैक टोटेम सांप से उस पर हमला जारी रखने को कहा। स्क्विड किंग को टुक्रों में काट दिये जाने के बाद वह अपने गांठ कांटों को सक्त नहीं कर सका। ब्लैक टोटेम सांप ने अपना करूर मुह खोला और स्क्विड किंग के टूटे हुए हिस्सों में से एक ने शहर के नीचे सीवर के माध्यम से भागने का प्रयास किया लेकिन आइस एल्फ ने उसे रोक दिया। थंड ने पहले से ही शत्विक्षत स्क्विड किंग को बहुत नुकसान पहुचाया। यह थंड से मर आकाश ने अपनी लिटल फ्लेम बेले को बुलाया। लिटल फ्लेम बेले इससे अधिक खुश नहीं हो सकती थी। यह उसके महान भूनने के कौशल को प्रदर्शित करने का समय था। जले हुए की गंध चारों और फैल गई। जहां तक स्क्विड किंग के अंतिम भाग की बात है। आकाश ने इसे व्यक्तिगत रूप से लेने का निर्ने लिया। उसने इसके अंतिम हिस्से को अंधेरे दलदल में भिगो दिया। जिससे अंधेरे और बहुत कम तापमान ने स्क्विड किंग की जीवन शक्ती को धीरे धीरे नश्ट कर दिया। यह स्विकार करन ने जोरदार विस्पोट किया और कई इमारतों और सडकों को नश्ट कर दिया। ब्लैक टोटेम साप एक महान सहायक था। इसने स्क्विड किंग के टेंटेकल्स को कच्चा निगल लिया। ब्लैक टोटेम साप का पेट सचमुच अथा था। टेंटेकल्स अभी भी ब्लैक टोटेम सांप के पेट के अंदर घूम रहे थे, अंतर उन्हें पचाने के लिए इसने गैस्ट्रिक रसकी बार छोड़ दी, सांप आमतोर पर इसका भोजन जीवित ही खा जाते हैं, काला टोटेम सांप किसी भी चीज को पचा सकता था, स्क्विड किंग कोई अपवाद नहीं क्योंकि वह जीव जहरीला था, लेकिन ब्लैक टोटेम स्नेक को ऐसी कोई चिंता नहीं थी, कोई भी जहर इसका कुछ नहीं बिगार सकता, यहां अभी भी स्क्विड किंग ओवर का एक बड़ा टुकडा है, क्या आप इसे अपने ब्लैक टोटेम साप के लिए बचाना चाह गया, तस्वीरों और विडियों ने उस राजसी जानवर के साथ न्याय नहीं किया जो उसके सामने खड़ा था, आकाश ने कहा इसे फ्रोजन समुदरी भोजन पसंद नहीं है, ब्लैक टोटेम स्नेक को जमे हुए स्क्विड में कोई दिल्चसपी नहीं थी, साथ ही गहरे आकाश को शाबाशी दी, यह कोई आश्चर्य की बात नहीं थी, कि आकाश ने अकेले हवाई आने का साहस किया था, आकाश ने कहा हम अभी तक जहरीला कोहरा नहीं फैलाएंगे, हम जितना संभव हो उतने शासक स्तर के समुदरी राक्षसों को धोखा देने के लिए कोहरे क एक हथियार के रूप में इस्तमाल करेंगे, स्क्विड किंग को मारने की पूरी प्रक्रिया के दौरान जहरीला कोहरा हवा में चाया रहा, महासागर दानवों को मूलतह पता नहीं था कि क्या हो रहा है, यहा तक कि ये मेई ने भी जरूरी नहीं कि कुम्भ राशी के निच जहरीला कोहरा चंटने लगा, रातरी राक्षस ने म्याव म्याव की, रातरी राक्षस चमक उठा और एक उराने टौवर पर चड़ गया, अगले ही पल खून की एक बड़ी बोचार घंटा घर पर गिरी और घड़ी पर लगी पीतल की सुयों पर गिर पड़ी, आकाश और जियांग यू उस और मुडे, उन्होंने देखा कि एक चुहे जैसा शव जमीन पर गिर कर चकना चूर हो गया है, एक शिकारी गंदा दानव जियांग यू चिलाया, उन्हें छोटे आकार के हंटर डर्टी डेमन से अतिरिक्ट साबधान रहना पड़ता था, चुहे के आका अंडर स्तर के हंटर डर्टी बीस्ट को पलक जपकते ही मार गिराया था, मियाव, रातरी राक्षस घंटाघर के शीर्ष पर खड़ा था, इसकी आखें शहर को स्कैन करते हुए घूम गई, जियांग यू सहेज ही समझ गया कि इसका क्या मतलब है, उन्होंने आकाश से कहा, यहां कई उच्छ शेनी और शासक स्तर के समुदरी राक्षस थे, हालांकि हमें अभी तक उनके सटीक स्थान का पता नहीं चला है, वे हमारे और आंटी ये मेई के लिए आ रहे हैं, आकाश ने कहा, ऐसा लगता है कि महासागर के राक्षस जादू के निर्मान की कुनजी को नश्ट करना जानते हैं, जियांग यू ने कहा, उन्हें ब्लैक टोटेम सांप की गंधा गई होगी, इसलिए वे सावधानी से काम कर रहे हैं, वे एक समय में हमारे पास नहीं आए, वे हम में से एक को छुडाने के लिए मौके का फाइदा उठा रहे हैं, आकाश ने कहा, आप उन्हें संभाल लेंगे, मुझे यकीन है, इस बीच मैं शासक स्तर के महासागर राक्षसों से मुकाबला करूंगा, जियांग यू ने हार मानने से इनकार कर दिया, मुझे कम मत समझो, क्या आप जानते हैं कि नाइट राक्षसा अब किस स्तर पर है, आकाश ने कहा, मै सभी को अपने कुछ शक्तिशाली अनुबंधित जानवरों पर निर्भर रहना पड़ता था, जियांग यू ने नाइट राक्षसा को प्रशिक्षित करने में बहुत प्रयास किया था, रात्री राक्षस ने महान शासक का स्तर प्राप्त कर लिया था, जदी जियांग यू उससे अलग था, जियांग यू को केवल अपने संबनिंग तत्व की जादूई शक्ति में सभी प्रयास करने थे, उन्होंने अपने अधिकांश संसाधन रात्री राक्षस पर खर्च किये थे, नाइट राक्षसा लिटल फ्लेम बेले से पहले परफेक्ट फॉर्म में चांदी की नदी खड़ी पहाडी चटानों से होकर शहर के केंडर तक बहती थी, पानी धीरे-धीरे नीचे की ओर बह रहा था, यह इतना साफ था कि कोई भी किनारे का निचला हिस्सा साफ देख सकता था जो पानी के बहाव से साफ हो गया था, ये मेई जरने के शीर्ष पर महासागर दानव था, यहां तक की शक्तिशाली रात्री राक्षस भी इसका मुकाबला नहीं कर सका, ये मेई नहीं चाहती थी कि उसकी टीम का कोई भी सदस्य मर जाएं, जिसमें वह युवा जादूगर भी शामिल था, जिनसे वे बीच में मिले थे, जरने के टेढ़े पर दो लाल रंग की आकरितिया चमक रही थी, ये मेई ने अपनी आख के कोने से कुछ हलचल देखी, जिसमें हवा चलने के बाद हिलती हुई बेले, पानी के चीन्टे, पत्तों का गिरना शामिल था, ये मेई ने देखा कि सब कुछ सामान्य हो गया था, उसे आश्चर यह हुआ कि क्या उसका दिमाग उसके साथ चाले खेल रहा था, एक सरवोच शेनी के जादूगर के रूप में, ये मेई एक भीग लत्फमी को नजरंगाज नहीं करेगा, उसने अपनी नजर उस जड़ह पर टिका दी जहाँ पत्तिया गिरी थी, खडी धलान के बीच सीप जैस आकरिती उभर कर सामने आई, आकरिती ऐसी लग रही थी मानो वह चाया में अद्रिश्य हो गई हो, अधिकांश लोग अपनी सामान्य समवेदी अंगों से इसकी उपस्थिती का पता नहीं लगा सके, उन्होंने इसे पानी का छींटा समझ लिया होगा, वे इसकी पहचान न पकडी और उसे लाल रंग की मूर्ती पर फिंक दिया, फूलों की बेल ने और अधिक कांटे पैदा कर दिये, जैसे ही वह लाल रंग की आकरिती पर जपटने लगी और अपने काटों को बारिश की आंधी की तरह बरसाने लगी, लाल रंग की आकरिती ने बचने के लिए अपनी दिशा उलट दी, हाला कि काटों से घनी धंकी फूलों की लताएं उस पर प्रहार कर रही थी, उसके शरीर में काटे चुप गए, जमीन पर गिरने से पहले यह सड़े हुए खुर्मा जैसा लग रहा था, ये में ने एक और अजीब रोना सुना, उसने उपर देखा औ और एक गहरे लाल रंग का हंटर डर्टी डेमन एक वेरियस मैजिक फॉरमेशन की स्थिती में दिखाई दिया, उसने भौहें सिकोड ली, वह एक वेरियस मैजिक फॉरमेशन के निचले भाग में लौटने ही वाली थी, तभी पेडों के दोनों और कई लाल रंग के हंटर दिखाई दिये। वे जानते थे कि उनका ये मेई से कोई मुकाबला नहीं है। इसलिए वे समय रोकने के लिए उस पर तूट पड़े। लकडी के लिए फूल स्थानांतरन ये मेई चिलाया। जब क्रिंसन हंटर डर्टी डेमन्स ने ये मेई पर हमला किया, तो उसकी लंबी और पतली आकरिती एक पतली फूल की बेल में बदल गई। जब वह हंटर डर्टी डेमन्स के संपर्प में आई, तो फूलों की बेल ने उन्हें घेर लिया और फूलों की पंखुडिया पैदा की, जिससे एक तेज तूफान आया। चार शिकारी गंदे राक्षस पलक जप पकते ही मारे गए। उनका खून नीरी चांदी नदी में बिखर गया। ज़रने के ऊपर फूलों की बेल फिर से इनसान में बदल गई। फिर वह ज़रने की ओर चलने लगी। भाड में जाओ, ये मेई ज़रने के उच्चतम बिंदु पर लौट आई। उसकी हथेली एक ब चालाक शिकारी गंदा दानव भयानक था। भले ही ये मेई का भाला उसके सिर में घुस गया था, फिर भी वह उस पर हमला करता रहा। इसने अपने पंजे फैलाए और उसकी छाती पर हमला करने की कोशिश की उसके दिल तक। ये मेई उदासीन रहे। उसने अपनी उंगल थोड़ी सी हिलाई। भाले के अन्य हिस्सों से कई लंबे और तेज कांटे तेजी से बढ़े और शासक स्तर के हंटर डर्टी डेमन को छेद दिया। फिर भी हंटर डर्टी डेमन अभी भी अपने पंजों के साथ उसके पास आया। ये मेई सफेद रोशनी में चमक रही थी और वह शुद्ध सफेद बर्फ कवच में सुरक्षित थी। ये मेई के दरजनों मीटर दूर पीछे हटने से पहले एक भेदी आवाज सुनी गई जिससे ज़रने के उपर नदी में एक बड़ा छींटा हुआ। शासक स्तर का शिकारी गंदा दानव भयानक था। भले ही उ उसका सिर और शरीर गंभीर रूप से घायल हो गया था, फिर भी उसने बेरहमी से हमला करना जारी रखा। इसने अपने शत्रु के साथ मिलकर नश्ट होने का निरने लिया। ये में ने कभी भी इस तरह के खतरनाक शासक स्तर के हंटर दर्टी दानव का सामना करने की उम्म यहां तक कि अगर वह शहर के केंदर में पहुची, तो वह समय पर वापस नहीं लौट पाएगी यदि कोई अन्यहंटर डर्टी डेमन एकवेरियस मैजिक फॉर्मेशन को नश्ट करने की कोशिश करता है। यहां अजीब है, स्क्विड किंग कहा है, ये में ने देखा कि उ पार कंपा देने वाली रोशनी चमकती, तो इमारत की दीवारों पर खून की धार फूट परती। ये में हैरान थी। उसने देखा कि एक आकरती तेजी से आगे बढ़ रही है, और जल्द ही जरने की धलान से उसके सामने आ गई। आप यहां क्यों आये थे, ये में ने शा चांती से कहा और अपने सामने खडी सक्त और कम मिलनसार बड़ी बहन की ओर देखा, उसने जमीन पर कई हंटर डर्टी डेमन्स के शव देखे, उनमें से एक शासक स्तरका था, आकाश आश चर्यचकित था, यहां तक पहुँचने में उन्हें बहुत कम समय लगा था, भले ह कोई कमाडरस्तर का हंटर डर्टी डानव नहीं था, तत्य यहां है कि यह मेई एक निमनस्तर के शासक सहित सभी हंटर डर्टी डानवों का वद कर सकती थी, इसका मतलब था कि वह बहुत शक्तिशाली थी, यह मेई को आकाश की बातें हास्यास पद लगी, मैं उन्हें अकेल जाते हुए कहा, आप कहा जा रही हैं, आकाश ने पूछा, मैं स्क्विड किंग को मारने जा रहा हूँ, यह में ने कहा, यह मर चुका है, आकाश ने कहा, बकवास, क्या आप सचमुच सोचते हैं कि स्क्विड किंग एक बेकार समुदरी दानव है, जो केवल अपनी ताकत क जासा देता है, यह में ने कहा, देखो, यह ताजा भुना हुआ है, और अभी भी गर्म है, क्या आप इसे खाना चाहेंगे, आकाश ने मास का एक बड़ा भुना हुआ टुकडा उसकी ओर बढ़ाते हुए कहा, उसने वह टुकडा ग्रीन इस्ट सी गौड के लिए बचा कर रखा था, यह में ने मान लिया था, कि आकाश सिर्फ एक क्रूर युवा जादूगर था, जो खुद से भरा हुआ था, लेकिन अब उसने स्क्विड मास के उस बड़े टुकडे को ध्यान से देखा, जो उसने उसकी ओर बढ़ाया था, उसका चहरा थोड़ा कम सक्त लग र तित थी की आकाश और जियांग यू मरने वाले थे, तो वह शहर में भाग गई थी, ये मेई, स्टिंगरे किंग जादूई सनरचना में उर गया और वह आपकी ओर बढ़ रहा है, हम नीले बालो वाली महिला दानव सेना में फस गये हैं, एक आवाज गुंजी, यह किसी नि आखों की चमक देखी, वे उसे और ये मेई को भूर रहे थे, लाल रंग की आकरितियों की संख्या बढ़ी, हंटर डर्टी डेमन्स एक अजीब तरहे की हरकत वाले जीव थे, वे और अन्य महासागर राक्षस पीछे तक पहुँचने के लिए जादूग्रों द्वारा संर राक्षस विशिष्ट थे, हाला कि वे शासक नहीं थे, वास्तव में सेना के पीछे का मास्टर माइंड़त ब्लैक ट्लॉ समराटव था जिसने राज्य पर शासन किया था, इसलिए उनके बीच हजारों कमांड रस्तर के महासागर राक्षसों को ढूंडना कोई आश्चर्य की बात नहीं थी, प्रशांत महासागर एक विशाल महासागर था, जब शक्तिशाली समुदरी दानव एक साथ एकत्र हुए, तो वे शुष्प भूमी पर किसी भी शहर को गंभीर नुकसान पहुचा सकते थे, तुम हंटर डर्टी डेमन्स से मुकाबला करो, जबकि मैं पूर्ते रहे, ये में ने उपहास किया, स्टिंगरे किंग स्क्विड किंग से अधिक शक्तिशाली हो सकता है, आप जैसे जादोगर इसके करीब भी नहीं पहुच सकते, मुझे विश्वास है कि आपने मुझे गलत समझा है, आप जानते हैं कि देश ने कई बचाव गल जैसे ही जियान यूने आकाश की बाते सुनी, वह दोड़कर वहां आया, उसने आभरी, आकाश के कौशल में निश्चित रूप से काफी सुधार हुआ है, लेकिन क्या वह थोड़ा बिनमर नहीं हो सकता, ये मेई उसके अहंकार पर इतनी क्रोधित थी, कि वह लगभग उस नहीं होगी, मैं बस इतना ही कह रहा हूँ, मैं उम्प, ये मेई का गुस्सा कम नहीं हुआ, जियान यू रोना चाहता था, आकाश गूंगा बनना बंद करो, काला टोटेम साप बहुत शक्तिशाली था, लेकिन स्टिंगरे किंग स्क्विड किंग जितना मूर्ख नहीं था जो आकाश के जाल में भंस जाए, स्टिंगरे राजा के अलावा, जादूई संग्रचना के बाहर कई अन्य उच्चस्तरिये शा सकते, रोयल मैजेस और पैंग लाई ने उन्हें फिलहाल बाहर ही रोक दिया था, हाला कि यदि रोयल मैजेस और पैंग लाई का पतन हो गया, तो एक भी काला टोटें साप महासागर दानव अभिजात वर्क को मनुष्यों को निगलने से रोकने के लिए बहुत कुछ नहीं कर सका, अच्छा, मैं बस यहां रुकूंगा, ये मैई ने उदासींता से कहा, किसी लड़के से बहस करने की बजाए उसके लिए अपना समय औ और आकाश को ध्यान से देखा, वह कुछ नहीं बोली, वह बस आकाश को ऐसे देखती रही मानो वह उसकी विच्छेदन मेज पर रखा एक नमुना हो, उसकी घूरती निगाहे कह रही थी, ठीक है, फिर अपने आपको साबित करो, स्टिंग्रे राजा शहर में आ गया था, बड़ी संख्या में छोटे स्टिंग्रे ने सिलवर ब्लू वैली शहर के आधे हिस्से को कवर किया, वे नीचे उड़े और पिड्डियों की तरहे शहर में घुस गए, आकाश शहरी क्षेतर में लौट आया, यह नगर कुम्भ राशी का निकाय था, यह अधिक विशाल था इस प्रकार यह जादूई सर्णी युधक्षेतर के रूप में काम करेगा, जर्ना जादूई संग्रचना के बिलकुल नीचे था, कुम्भ का प्रवेश द्वार संकीन था, इसलिए अन्य समुदरी राक्षसों की भीर अंदर भुसने में असमर्थ थी, स्टिंग्रे राज इतने बड़े थे, इस बीच स्टिंग्रे किंग एक विशाल मालवाहक जहास जितना विशाल था, जिस क्षन स्टिंग्रे किंग अपने गंतव्य पर पहुँचा, इसने युध के लिए अपने सभी छोटे स्टिंग्रे छोड़े, ये मही उस समय चिंतित हो गई जब उसने आश्चर यहुता की मनुष्य उनसे कैसे लड़ेंगे, महासागर राक्षसों की उपस्थिती अब तक केवल एक हिमशैल का सिरा थी, तुम यही रहो, उसने जियान यू से कहा, ये मही अब इसे और नहीं देख सकती थी, रातरी राक्षस एक महान शासक स्तरका था, और जि स्नेक वही है, जिसने स्क्विड किंग को गंभीर रूप से घायल कर दिया था, इससे पहले की मास्टर पैंग ने उसे एक ही वार से मार डाला, जियान यू ने कहा, हैं जो के सनरक्षक, हाँ, ब्लैक टोटेम साप एक टोटेम जानवर है, यहां तक कि स्टिंग्रे किंग का ब्लैक टोटेम स्नेक से कोई मुकाबला नहीं है, जियान यू के बोलने से पहले, उसने सिल्वर ब्लू वाली सिटी के उपर कुछ देखा, आकाश ने पवित्र आत्मा के साथ एक प्राणी को बुलाया था, और वह चाद की रोशनी में चमक रहा था, क्या हैं जो का आ हुआ चमका और ब्लैक स्टिंग्रे लीजियन पर हावी हो गया, यह क्या है जियान यू अवाक रह गया, साप कहा है, वहाँ एक और कुल देवता जानवर क्यों है, मून मोथ फीनिक्स की चमक धीरे धीरे आसपास फैल गई, जल्द ही इसने सिल्वर ब्लू वाली सिटी क शीर्ष को रोशन कर दिया और बदल गया, पंखो का एक जोडा, पतला शरीर और एक एंटीना दिखाई दिया, स्टिंग्रे जने शहर पर कबजा कर लिया था और इसका माहौल खराब कर दिया था, उरने वाली आकार बदलने वाली आत्माओं की बढ़ती संख्या के साथ, पीछे हटने लगी, वे आत्माओं लिटल स्पिरिट मौथ्स थी, जो हमेशा मून मौथ फीनिक्स के साथ रहती थी, ये स्पिरिट मौथ्स फैनक्सिव माउंटेन में गार्जियन स्पिरिट मौथ्स की तुलना में काफी अधिक विशाल थे, उनके पंख पतले और मुलाय किया, रानी के आशिरवाद से मौन मौथ फीनिक्स, स्पिरिट मौथ्स फैनक्सिव परवत में काफी बढ़ गए थे, वहाँ विभिन नक्षमताओं के आत्मा पतंगे थे, कुछ पराग फैलाते हैं, कुछ एकत्रित जानकारी, कुछ ने कड़ी महंत की, और कुछ पोशित दिखते थे, हाला कि सशस्त्र आत्मा पतंगे मंत्रों का उप्योग करने में कुछल थे, वे अपने विशेश कौशल से अहंकारी और शक्तिशाली स्टिंग्रे से लड़ सकते थे, आम्ब स्पिरिट मौथ्स की चमक और अधिक मजबूत और उजजवल हो गई, जमीन से दे हर जगह उडने वाले स्टिंग्रे ने फिर एक व्यवस्थित कतार बना ली, उन्होंने मिलकर जो आकरिती बनाई वह एक विशाल हीरे की तरह लग रही थी, जब वे इस तरह की एक समान संग्रचना में मध्य हवा में उरते थे, तो उनकी तुलना एक बड़े और शांदार समान गाड से की जा सकती थी, वे एक सैन्य परेड की तरह स्टिंग्रे किंग के नीचे उडे, भनभनाहट की आवाज आ रही थी, स्टिंग्रे इस ने घनी उडान भरी और हवा में एक काला किला बनाया, सभी स्टिंग्रे के पंखों से एक अजीब कंपन उत्पन हुआ जो सद्मे की लहर भी वे व्यवस्थित थी, सडकों को भी व्यवस्थित धन से बनाने की योजना बनाई गई थी, ऐसा रिसोर्ट शहर होना दुलब था जहां आधोनिक्ता और शांती एक साथ मौजूद हो, पंखों द्वारा उत्पन्न सद्मे की लहर ने अच्छी तरह से सं मारतें एक पल में पाउडर में बदल गई, स्टिंग्रेस के पंखों की ध्वनी तरंगें हर चीज से उपर उठ गई, जिन पतंगों ने इसे सुना, उनके सिर में जंजनाहट होने लगी और वे कोई अन्य ध्वनी नहीं सुन सके, वह स्थान धूल में बदल गया, सद्मे क आत्मा पतंगों पर पवित्र चांदनी कवच टूट गया, उनके शरीर बिखरे हुए कागस की तरह पतले हो गए, स्टिंग्रे किंग गर्व से मून मोथ फीनिक्स के उपर चक्कर लगा रहा था मानो खुश हो रहा हो, मून मोथ फीनिक्स उदासीन था, इसका चमकीला और हलका शरीर हवा में उड़ गया, और कई बाद की चविया छोड़ गया, स्टिंग्रे लीजन ने पहले तो बाद की चवियों की परवाह नहीं की, लेकिन जब मून मोथ फीनिक्स ने अपने पंख फरफड़ाए, तो मून मोथ फीनिक्स की सभी, बाद की चविया स्टिंग् स्टिंग्रे को घायल करने या मारने में सक्षम नहीं होंगे। सुसंगत आवरित्ती बनाए रखने के लिए उन्होंने कमपन संचारित करने के लिए व्यवस्थित और घनी उड़ान भरी ताकि यह सुनिष्चित हो सके की सभी स्टिंग्रे एक ही गती पर थे। धात्विक काले शरीर से ठंडी और गुस्से भरी आभा जलक रही थी। अंध में आम स्पिरिट मोत और स्टिंग्रे लीजन को मिश्रित कर दिया गया। सफेद स्पिरिट मोत और काली स्टिंग्रे रंग में स्पष्ट रूप से भिन्न थे। उनके बीच एक मात्र सामान्य रंग खून का रंग था, आश्चर्यजनक रूप से चमकी लाला Moon Moth Phoenix और Stingray King के बीच लड़ाई हुई Moon Moth Phoenix की ताकत उसकी पिछली पीडियों के बराबर हो गई थी जब यह पूरी तरह से परिपक्व हो गया, तो यह Black Totem Snake जैसे राक्षस से आसानी से लड़ सकता था यह मही आश्चर्यचित हो गई जब उसने Moon Moth Phoenix को Silver Blue Valley City के उपर Stingray King की भयानक सेना को रोकते हुए देखा यदि यह जादूग्रों की सेना होती, तो Stingray Raja की शक्ती का विरोध करना कठिन होता उसे याद आया की आकाश ने क्या कहा था एक व्यक्ति एक बचाव दल के बराबर था ऐसा लग रहा था मानो वह डींगे नहीं मार रहा हूँ शोर मच गया, प्रिथवी जोर से कामपने लगी और पूरा कुम्भ हिल गया ये मेई जरने पर खड़ा था और लगभग धलान से नीचे फिसल गया जैसे ही वह अपने पैरों पर खड़ी हुई, वह यह देखने के लिए मुडी की इसका कारण क्या था उसकी पीठ में एक ठंडक सी उतर गई, उसके पीछे एक लहरदार परवत श्रिंख ला थी हलके नीले आस्मान में पहाड से कई सिर उचे चूल रहे थे वह केवल उनकी गर्दने देख सकती थी, पहाड ने उनके शरीर के बाकी हिस्सों को अवरुध कर दिया था पहाडों के नीचे से और भी सिर निकले और उनमें से प्रत्येक एक दूसरे की तरह क्रूर और शक्तिशाली था उनमें प्राचीन राक्षसों जैसा जंगलीपन और अहंकार तथा राक्षसों के बीच थोड़ी सी दिव्यता थी वे एक अज्यात दुनिया से आये थे और यह एक भूमी को कामपने के लिए परियाप्त था वे साप के सिर थे उनमें से कुल आठ थे वे सिर हवा में लहराए उसकी राक्षसी आभा के सामने बड़े बड़े जानवर और राक्षसी बुरी आत्माएं कुछ भी नहीं थी यह धीरे-धीरे फिसल गया उनके लिए विकल्प यह था कि या तो वे आत्मस्मरपन कर दें या उन्हें उनके टुक्रे-टुक्रे कर देने दें यह उस ज्वाला मुखी में बड़ा साप है जब ये मेने प्राणी को देखा तो उसकी पीठ ठंडे पसीने से भीग गई यहां तक कि जब उसने पहले भी उस साम्प को देखा था तो उसे उससे बहुत दर लगा था लेकिन अब वह पहाड पार कर चुका था और एक क्रूर अत्याचारी की तरह सिल्वर ब्लू वैली शहर की ओर रेंग रहा था इसका केवल एक ही लक्ष था जितना संभब हो उतने लोगों को मारना आकाश को भी तीवर आभा का एहसास हुआ जब उसे स्रोत मिला तो ज्वाला मुखी में बड़ा सांप पहले ही बोतल के नीचे पहुँच चुका था कुम्भ की दीवार के पार इसके आठ सिर एक ही समय में पहले हुए थे विभिन रंगों की सोला भयंकर आखे बोतल के नीचे आकाश ये मेई और जियांग्यू को देख रही थी जियांग्यू सबसे पहले जनीम पर गिरा उसके पैर काम परहे थे ये मेई और आकाश खड़े रहे लेकिन वे अपने पूरे शरीर में रोंग्टे खड़े हो रहे महसूस कर सकते थे महासागर राक्षसों की विशाल सेना का सामना करते समय कुम्भ राशी की मजबूती ने उन्हें आशा और राहत प्रदान की थी हाला कि जब उनका सामना इस आठ सिर वाले साप से हुआ तो उन्हें ऐसा लगा जैसे कुम्भ नाजुक था और यह साप उसे आसानी से तोर सकता था और टुक्रे टुक्रे कर सकता था तीदिस आकाश ने राक्षस के शरीर की ओर देखा एक ही शरीर से उगे आठोन सिर उन्होंने सोचा था कि वह पहाड पर फिसल कर उनकी ओर आ गया था लेकिन शव पहाड मे था इसका शरीर आठ पहाडियों और आठ घाटियों को भरने के लिए परियात बड़ा था इसकी पीट पर कुछ क्षेत्रों में बड़े भूरे कवच थे कुछ क्षेत्रों में काई और पेर थे कुछ क्षेत्रों में सफेद धुए के साथ ठंडा मैगमा था इसकी आठ पूछे भी थी जब उसने अपनी पूछ खीची तो पहाड और घाटिया गड़गडाने लगी आकाश समझ गया कि पैंग लाई का क्या मतलब था यह कुछ ज्वाला मुख्ये सांप नहीं थे जैसा कि आकाश ने सोचा था बलकि वे सभी एक ही शरीर से विक्सित हुए थे इस राक्षस के आठ विशाल सिर और पूछ थे आठ सिर वाला साप पैंग लाई कुम्भ राशी के केंदर में था जब उसने राक्षस को पास देखा तो उसकी आखों में भय भर आया शाही महान जादूगर घबरा गए इससे कोई फ्रक नहीं पड़ता कि वहां कितने भी समुदरी राक्षस थे वे ऐसे भयानक राक्षस से बहतर थे यह सोचना चिंता जंक था कि एक वेरियस इतने शक्तिशाली प्राणी के हमलों के तहट कितनी देर तक तिक सकता है यह कुंभ जादूई संग्रचना को नश्ट करने जा रहा है ये मेई चिलाया आठ सिर्वाले सर्प के तीन सिरों ने मैगमा की गंध के साथ अपने मुह खोले और उनकी गरदन पर घनी रक्त वाहिकाए दिखाई दी लाल कर्म मैगमा रक्त वाहिकाओं में भर गया और उनके गले में इकठा हो गया बूम ऐसा लगा मानो एक ही समय में तीन ज्वाला मुखी फूट पड़े हूँ आठ सिर्वाले सर्प ने कुंभ राशी के पक्ष पर हमला किया तीनों प्रमुख लगातार मैगमा उगलते रहे उनके हमले इतने तेज थे कि बोतल का निचला हिस्सा और मुह भी प्रभावित हो गया सिल्वर ब्लू वाली सिटी दस सिकंड के भीतर मैगमा में डूबी हुई दिखाई दी यदि कुंभ की सुरक्षा नहीं होती तो यह पिघलकर पोखर में तब्दील हो गया होता एक वेरियस मैजिक फॉर्मेशन के बाहर से गर्म हवा बहती हुई अंदर आई कई इलाके इतना अधिक तापमान बरदाश्ट नहीं कर सके और जलने लगे शहर में स्टिंग्रे राजा ने आठ सिरवाले सांप को आग उगलते हुए देखा इसलिए उसने निरनायक रूप से सभी स्टिंग्रे सेना को वापस अपने गलफ़डों में समा लिया और कुंभ को छोड़ दिया मून मोथ फीनिक्स नहीं चाहता था कि उसके सशस्त्र आत्मा पतंगे आग के समुदर में मर जाएं इसने अपने शरीर को हिलाया और सभी सशस्त्र आत्मा पतंगों को चारों और चमक्ती रोशनी में बदल दिया जो उसके साथ जुड़ गई यहां आकाश के पास लौट आया क्या कुंभ राशी वाले हमलों का सामना कर सकते हैं आकाश ने बेचैनी से पूछा फिलहाल हा ये मेई ने उत्तर दिया एक प्रचंड ज्वाला ने सिल्वर ब्लू वैली शहर को लाल गंदगी में बदल दिया भले ही कुंभ जादूई संग्रचना ने आठ सिर्वाले सर्प द्वारा उगली गई अधिकांश आग को रोक दिया था फिर भी उन्हें गर्मी और असुविधा महसूस हो रही थी जैसे कि वे भट्टी में हो यदि वे सीधे आग का सामना करते तो उनमें से अधिकांश इसका सामना करने में सक्षम नहीं होते आठ सिर्वाले सर्प द्वारा मैगमा का छिड़काव समाप्त करने के बाद सभी ने सोचा कि उनके पास तयारी के लिए थोड़ा समय होगा हाला कि एक और सिर फिर उठा इस सिर से जुड़ा शरीर हिंखंड जैसा था जैसे ही आठ सिर्वाले सर्प के बरफीले सिर ने हमला करना शुरू किया एक बरफीला तूफान दिखाई दिया बहुत खूब बर्फीले सिर ने एक भयानक सफेद बर्फ का जवार छिड़का यह ऐसा था मानो आठ सिर वाले सर्पने एक हिंखंड खा लिया हो और उसे हिंसक तरीके से उगल दिया हो मैगमा ने अभी-अभी एक वेरियस को जुलसाया था और बर्फ का जवार उसे फिर से हरा रहा था बोतल की दीवार पर तुरंट एक दरार दिखाई दी थंडी हवा दरारों के माध्यम से सिल्वर ब्लू वैली शहर में प्रवेश कर गई घाटी गर्म गर्मी से भीशन सर्दी में बदल गई नदिया, शहर, पहाड, जंगल और यहां तक की निचले स्तर के समुदरी राक्षस भी जम गए अरे नहीं ये मेई सिल्वर ब्लू नदी के पानी को देखकर मुह बनाने लगी कुंभ जादूई संरचना को बनाए रखने के लिए नदी का प्रवाह महत्वपूर्ण था यह कुंभ राशी की प्रत्येक स्थिती में अवरोध की उर्जा पहुँचाएगा यदि नदी स्थिर हो गई तो कुंभ के अन्य हिस्से भी कठोर हो जाएंगे और उर्जा प्राप्त नहीं कर पाएंगे जमी हुई चीजें अपनी कठोर ताखो देती हैं और प्रभाव से आसानी से तूट जाती है सिल्वर ब्लू नदी जम गई थी जिसका मतलब था कि संपूर्ण कुंभ जादूई संरचना जमी हुई थी एक साथ हो जाओ कुंभ तूट रहा है ये मेई चिल लाया बोतल का निचला भाग पहले से ही तूटा हुआ था नाजुक टोटी की तो बात ही छोड़ दें आठ सिर्वाले सर्प ने अपने विशाल शरीर से कुंभ को तोड़ डाला आठ सिर्वाले सर्प के कुछले जाने से विशाल कुंभ जादूई संरचना तूट गई यहां तक की पहाडी घाटी भी इसकी भयानक शक्ती के कारण लगभग गहरी जमीन में डूग गई बूम यह एक और पूर्ण विक्सित स्टॉंपिंग थी आठ सिर्वाले साम का शरीर एक विशाल परवत जैसा था यहां उसके सिर और गर्दन की तरह पतला नहीं था इसकी विनाशकारी शक्ती प्राचीन राक्षसों के बराबर थी यहां पृत्वी को डुबा सकता है मानो आठ सिर्वाला सर्प विनाश के लिए पैदा हुआ हो भीर इकठी हो गई आठ सिर्वाले सर्प के सामने वे बहुत छोटे लग रहे थे पैंड लाई गंभीर लग रही थी वह एक ऐसे समाधान के बारे में सोचने की कोशिश कर रहा था जिससे वे सभी सुरक्षित बच सके उसे संदेह था कि वे प्राणी के विरुध जीट सकते हैं वे एक वेरियस मैजिक फॉर्मेशन के बिनामर गए होते लेकिन यह और भी बुरा था सभी दिशाओं में अंगिनत दुश्मन थे और हर कोई एक नाजुक चटान पर लग रहा था हर दिशा से राक्षसों की लहरें आने लगी प्रमुख उपप्रमुख आप दूसरों को घाटी के प्रवेश द्वार से बाहर लाएं हम चारू पवन क्लेश शुरू करेंगे चार दिशाओं के रक्षकों में से एक बेशो ने द्रिड़ता से कहा तुम सब जाओ मैं पवन क्लेश शुरू करूंगा पैंग लाई ने अपना निर्ने लिया प्रमुख अगर हम एक साथ काम करें एक मध्यम आयू वर्ग के महान जादूगर ने कहा मैंने तै कर लिया है आठ सिर्वाला सर्प एक प्राचीन राक्षस है यहाँ कोई इसका मुकाबला नहीं कर सकता जबकि कुम्भ राशी में अभी भी थोड़ी उर्जा शेश है आप लोग घाटी के प्रवेश द्वार से बाहर निकलें मैं आठ सिर्वाले सांप को पकड लूँगा और तुम्हारे लिए रास्ता खोल दूँगा पैंग लाई ने कहा कैसा रहेगा अगर मैं आठ सिर्वाले सांप को पकड लूँग और तुम सब भाग जाओ आकाश जिचका आकाश नहीं चाहता था कि पैंग लाई मर जाए वह पैंग लाई का सम्मान करता था और वह उसे खत्रे में देखना बरदाश्ट नहीं कर सकता था सिर्फ इसलिए कि मैं रुक गया इसका मतलब यह नहीं है कि मैं मर जाऊंगा आकाश पैंग लाई ने मुस्कुराते हुए कहा तुम्हें इतना सोचने की जरूरत नहीं है मेरी बात सुनो मुझे पता है कि आपके हाथ में अभी भी कुछ कार्ड हैं लेकिन हमें कमांडर हुआ भी नहीं मिला है अगर हम इसका इस्तिमाल अपनी सुरक्षा और भागने के लिए करते हैं तो हमारे यहां आने का क्या मतलब है लेकिन वह प्राणी डराबना है आकाश ने अपने सिर के उपर आठ सिर वाले साप पर नजर डाली आठ सिर वाले सांप ने पहले ही घाटी और शहर को पुचल दिया था वे सभी एक साथ एक अत्र हुए और बोतल के मुह की शेश स्थिती का उप्योग खुद को बचाने के लिए किया आकाश टोटेम को बाहर जाने दो हम पहले भागेंगे पैंग लाई ने फिर कहा प्रमुख उस्मून मौथ फीनिक्स टोटेम के साथ भी हमारे लिए महासागर राक्षसों की सेना से चुटकारा पाना मुश्किल होगा सभी को मिलकर कान करना चाहिए ये मेई ने कहा बकवास बांध कर इसे करें पैंग लाई ने आदेश दिया पैंग लाई ने अपना मन बना लिया था इसलिए अन्य लोग अवग्या नहीं कर सकते थे उन सभी का ध्यान बोतल के मुहाने पर स्थित घाटी के प्रवेश द्वार पर था महासागर के राक्षसों को पता चल गया था कुंढ का मुह तूट गया आकाश भी जानता था कि यह समय संदेह करने का नहीं है उसने टोटेम ओर्ब को छुआ और ब्लैक टोटेम साप को छोड़ दिया पहले हवा में जहरीला कोहरा भर गया एक मिनट से भी कम समय में ब्लैक टोटेम सांप का हरा जहरीला कोहरा घाटी के प्रवेश द्वार में भर गया था अत्यधिक जहरीले स्क्विड किंग को खाने के बाद ब्लैक टोटेम सांप और भी जहरीला हो गया जहरीले कोहरे का रंग इतना गहरा था कि वह लगभग काला नजर आ रहा था जैसे ही जहरीला कोहरा फैला, महासागर राक्षसों के समूह सुन हो गए और लक्वागरस्थ होकर जमीन पर गिर पड़े ये मेई, चार दिशाओं के रक्षक, समान पोशाक में तीन महान जादूगर और अन्यशाही जादूगर खुश थे समूदरी राक्षसों के विरुद्ध जहरीला कोहरा बहुत प्रभावी लग रहा था यहां तक की कमांडर स्तर के जीव भी कोहरे से बच रहे थे अरे, रास्ता खोलने में हमारी मदद करो, आकाश ने काले टोटें साप से कहा काला टोटें साप शक्तिशाली था इसने अपना शरीर फैलाया और घाटी के प्रवेश द्वार के लगभग आधे हिस्से पर कबजा कर लिया यह बहुत तेज भी था जब वह आगे बढ़ा तो उसके संपर्क से चट्टाने और पहार की दीवारे तूट गई घाटी के प्रवेश द्वार को अवरुध करने वाली सेना समुदरी शैवाल बालो वाली महिला दानव और गहरे समुदर में छिपकली दानव ड्रैगन प्रूप थी साधारन छिपकली दानव ड्रैगन संकर ड्रेगन थे उन्हें गहरे समुद्र की छिपकलियों की भयानक प्रजन क्षमता विरासत में मिली हर वसंत में कुछ अलग्थलग प्रशांत ग्वीपों में गहरे समुद्र में छिपकलियों के अंगिनक अंडे होंगे बड़े पैमाने पर प्रजन के कारण ड्रैगन रक्त वाले प्राणियों की संख्या धीरे-धीरे कम हो जाएगी रक्तरेखा जितनी शुद्ध होगी प्रभाव उतना ही अधिक होगा शिपकली दानव ड्रैगन ने अधिकांश हाइब्रिट ड्रेगन, शदमडरेगन और उपडरेगन की कमियों को पूरा कर दिया था ड्रैगन रक्त के मजबूत भौतिक लाब के कारण, प्रशांत महासागर के मध्य में शिपकली दानव ड्रैगन सामराजिका गठन किया गया था शिपकली दानव ड्रैगन का आईक्यू अधिक नहीं था, लेकिन एक प्राणी था जिसने उनके साथ पारस पर एक रूप से लाभप्रत सहजीवन बनाया था यह समुदरी शैवाल बालो वाली मादा राक्षसी थी कई समुदरी देश गहरे समुदर की इन भयावः और दुष्ट महिलाओं से नफरत करते थे वे न केवल करूर थे, बलकि उन पर चीजों और स्थानों पर हमला करने का जुनून भी सवार था प्रत्येक समुदरी शैवाल बालो वाली महिला दानव एक छिपकली दानव ड्रैगन रूप के नेता के बराबर थी समुदरी शैवाल बालो वाली मादा दानवे अपनी जाती के अलावा हर प्राणी के खिलाफ लगातार युद्ध छेरती रहती थी और उन्हें विशेश रूप से मनुश्यों वाले शहर पसंद थे इन समुदरी शैवाल बालो वाली मादार आक्षसों और गहरे समुदर में चिपकली दानव ड्रेगन के कारण विदेशों में अधिकांश तटिय शहर रातोंगरात गायब हो गए ऐसा लगता था जैसे वे युद्ध के लिए ही बनाए गए हूँ यहां तक कि उन्होंने अतिप्रजन की अपनी भयानक शम्ता को कम करने के लिए युद्ध पर भी भरोसा किया और अन्य गहरे समुदर शिपकली दानव ड्रेगन को एक स्थिर रहने की जगह दी समुदरी शैवाल बालों वाली महिला दानव ने अपने स्थर की ताकत और शक्ति के साथ गहरे समुदर में चिपकली दानव ड्रेगन ट्रूप का नेत्रित्व किया एक बैंगनी बालों वाली महिला दानव ने घाटी के प्रवेश द्वार को अवरुद्ध कर दिया इसने दस नीले बालों वाली महिला राक्षसों के एक हजार छिपकली दानव ड्रेगन दल का नेत्रित्व किया इसमें एक विशिष्ट छिपकली दानव ड्रेगन ट्रूप भी था जो पूरी तरह से कमांडरस्तर के तानाशा छिपकली दानव ड्रेगन और शासक्स्तर के विशाल छिपकली ड्रेगन से बना था दसियों और हजारों बड़े छिपकली दानव द्रेगन ने घाटी और बाहर के छेत्र को भर दिया यह देखना दरावना था संकरी घाटी में हराकाला जहरीला कोहरा फैल गया और काला टोटें सांप कोहरे में ही रह गया इसने एक ही बार में अपना सब कुछ प्रकट नहीं किया इसने एक जहरीला कोहरा ले लिया और घाटी के प्रवेश द्वार को ढख दिया जिसमें दसियों और हजारों गहरे समुदर में छिपकली दानव द्रेगन सैनिक थे शिपकली दानव ड्रेगन के समूह गिर गए और जील लगभग लाशों से भर गई शिपकली दानव ड्रेगन सेना बहादुरी से आगे बढ़ रही थी लेकिन अचानक हुई सामुहिक मौत के कारण उन्हें पीछे हटना पड़ा एक नीले बालों वाली महिला दानव की हजार शिपकली दानव ड्रेगन ट्रूप ने काले टोटेम साम्प को आगे बढ़ने से रोक दिया ब्लैक टोटेम साम्प अचानक आगे की ओर उचला और उसने अपनी विशाल पूँच को थाउजेंड लिजर्ड डेमन ड्रेगन ट्रूप पर थप्थपाया शिपकली दानव ड्रेगन की मृत्यू हो गई पूँच की टाकत कुछ ऐसी थी जिसे ये निचले स्तर के महासागर राक्षस बिलकुल भी सहन नहीं कर सकते थे भले ही उनकी तवचा ड्रेगन के खून से सनी हुई हो फिर भी वे हमले का सामना नहीं कर सके ब्लैक टोटेंस आपने गहरी सास ली और उसका पेट और गर्दन थोड़ा फैल गया अचानक उसने अपना मूग खोला और थूप दिया एक विशाल हरी रोशनी एक सीधी रेखा में चमकी ग्रीन स्नेक लाइट के थूखने में चट्टानों और पॉधों पर कोई विनाशकारी शक्ती नहीं थी और यह एक रोशनी की तरह दिखती थी जो हानिरहत रूप से फैलती थी हालाकि छिपकली दानव ड्रेगन पिघल गए उनके शरीर, उनकी हड्डियों सहित, पिघल गए और पोखर में बदल गए जो कुछ बचा था वह छिपकली दानव ड्रेगन की तवचा थी घ्रीन स्नेक लाइट एक विस्तरित शेतर में फैल गई और छिपकली दानव ड्रेगन ट्रूप को भारी हताहत होना पड़ा शक्तिशाली सेना मर रही थी ये मेई, चार दिशाओं के रक्षत, महान जादूगर और शाही जादूगर तब चौक गए जब उन्होंने काले टोटेम सांप को रास्ता साफ करते देखा ये मेई ने सोचा कि आकाश मून मौत फीनिक्स को बुलाएगा जिसने पहले लडाई में सभी की सहायता करने के लिए स्टिंगरे को अवरुध कर दिया था उसे उम्मीद थी कि इससे उन्हें रास्ता साफ करने में मदद मिलेगी हाला कि आकाश ने एक सर्वोच शासक को बुलाया था ब्लैक टोटेम सांप की विनाशकारी शक्ती मून मौत फीनिक्स की शक्ती से कई गुना अधिक थी ब्लैक टोटेम स्नेक ने अधिकांश शिपकली दानव ड्रैगन प्रूप को मारने के लिए जहरीले कोहरे और शक्तिशाली ताकत का इस्तमाल किया काला टोटेम साप शक्तिशाली था शिपकली दानव ड्रैगन प्रूप भी अपेक शाकृत शक्तिशाली और प्रूर लड़ा कु दल था हाला कि यह फिर भी ब्लैक टोटें साप के हमले का सामना नहीं कर सका धाटी के पीछे आठ सिर वाले सांप ने विनाशकारी आभा के कारण अपना सारा सिर धाटी के प्रवेश द्वार की ओर कर लिया उसकी कुछ गर्दनों में गल्फरे थे और वे सभी खुले हुए थे मानो उन्हें किसी ऐसी चीज का सामना करना पड़ा हो जो उसके जैसे राक्षस के शक्तिशाली अस्तित्व को खत्रे में डाल सकती थी आठ सिर वाला सर्प अब इस लड़ाई में गंभीर होता दिख रहा था काला टोटें साप घूम गया इसने सामने की चोटी बाधाओं को दूर करने के लिए अपनी पूच का उपयोग किया और आठ सिर वाले साप को घूरने के लिए अपना सिर उठाया आठ सिर्वाले सांप के आठ सिरों ने गडगडाहट जैसी आवाज निकाली और काले टोटेन सांप की ओर दौर पड़े जब उसका विशाल शरीर हिलता था तो ऐसा लगता था मानो आठ भयानक और क्रूर सिर एक परवत को अपने पीछे खीच रहे हो चोटा शहर ऐसी तबाही बरदाश्ट नहीं कर सका पवन क्लेश के नौ लोग आठ सिर्वाले सर्प के सिलवर ब्लू वैली शहर में घुसने के बाद पैंग लाई की गंभीर आवाज ने अचानक सब कुछ अभिभूत कर दिया सफेद वस्तर में पैंग लाई को घाटी के बीच में लटका दिया गया था उसके शरीर पर प्रकाश इतना तेज था कि पूरी जगह रोशन हो गई वह एक देवता की तरह लग रहा था विभिन आयामों से हवा आकाश में भड़क उठी और विशाल विश्व में भर गई उनके चाया चित्रस पश्ट थे वे दिव्य पवन हंसिया थे और इस विमान को काट रहे थे दिव्य पवन दरांती की शक्ती अनंत थी यहां तक की विधवन सक आठ सिर्वाले सर्प ने भी दिव्य पवन हंसिया द्वारा काटे गए नौ लोकों में आसानी से कदम रखने की हिम्मत नहीं की पवन क्लेश के नौ लोकों में अपेक्शाकरित थोस भागों का उप्योग करने की कोशिश की लेकिन दिव्य पवन सिकल ने उन्हें आसानी से काट दिया उसके शरीर का एक बड़ा टुकडा जमीन पर गिर गया इसने आठ सिर्वाले सर्प को और भी क्रोधित कर दिया वह काले टोटें सांप को टुकडे टुकडे करना चाहता था लेकिन एक मात्र मानव के शक्तिशाली पवन क्लेश के नौ लोकों ने उसका रास्ता रोक दिया अचानक आठ सिर्वाले सर्प ने अपना सारा गुस्सा घाटी के मध्य में पैंग लाई पर स्थाना अंतरित कर दिया पैंग लाई अकेली थी घले ही उसकी साधना बहुत उची थी राक्षस के सामने खड़ा होना मौत को दावत देने के समान था आठ सिरों वाला सर्प उस स्थान पर मंडरा रहा था जहां दिव्य पवन हंसिया नहीं पहुच सकती थी यह जानता था कि बूढ़ा मानव मनुष्य दिव्य पवन हंसिया को बहुत अधिक घुमाने की हिम्मत नहीं करेगा क्योंकि इससे सभी राक्षसों के हमलों के लिए दिव्य पवन हंसिया ही उजागर हो जाएगी पैंग लाई ने हमलों को रोकने के लिए पवन क्लेश के नौ लोकों का उप्योग किया उसने खुद को बचाने और शक्तिशाली राक्षसों को पास आने से रोकने के लिए दिव्य पवन सिकल के हत्या प्रक्षे पत का भी उप्योग किया अरे उस राक्षस को अंदेखा करो पहले हमारी मदद करो आकाश ने ब्लाक टोटेम स्नेक से कहा इस दुनिया में बहुत से प्राणियों ने ब्लाक टोटेम साप को भढ़काने की हिम्मत नहीं की आठ सिर वाला साम्थ एक प्राचीन राक्षस और प्राक्रितिक विद्धवन सक था लेकिन ब्लाक टोटेम साम्थ कोई साधारन प्राणी नहीं था हजारों वर्षों से काला साप हमेशा सापों का पूर्वज रहा है आठ सिरों बाला साम्थ काले टोटेम साम्थ की तरह अपने रक्त में उतना शुद्ध नहीं था काला टोटेम साप तरकसंदत था इसने लड़ाई में जल्दबाजी नहीं की वे हवाई में थे देरस बेर वैसे भी लड़ाई नौबत आही जाएगी समुदरी शैवाल बालो वाली महिला दानव और चिपकली दानव ड्रैगन प्रूप को एहसास हुआ की जहरीले कोहरे में एक सर्वोच शासक सांप था इसलिए उन्होंने तुरंत कमांडर स्टर के चिपकली दानव ड्रेगन और विशाल चिपकली ड्रेगन को बुलाया चिपकली दानव ड्रेगन से बहुत लंबे थे हाला कि ब्लैक टोटेम साप के लिए वे सिर्फ चिपकलिया थी साथ शासक्स्तर के विशाल का आई चिपकली ड्रेगन बड़ी चिपकलिया थी जबकि 100 से अधिक कमांडरस्तर के तानाशा चिपकली दानव ड्रेगन चोटी चिपकलिया थी उनके पीछे विशाल चिपकली ड्रेगन डल चोटे पिस्सू के अलावा कुछ नहीं था जब ब्लैक टोटेम सांप शांत था तो यह वेस्ट लेक में एक आलसी और नेक जल सांप था यह मनुश्यों और जानवरों के लिए हानिरहित था और एक पालतू जानवर की तरह बिनमर था हाला कि जब यह हत्या और लडाई कर रहा था तो इसने बिलकुल अलग स्वभाव दिखाया इसकी भयानक और थंडी आभा किसी को भी आभात पहुचाने के लिए काफी मजबूत थी साथ शासकस्तर के विशालकाई चिपकली ड्रेगन एक साथ खड़े थे लेकिन उनमें से किसी ने भी पहले हमला करने की हिम्मत नहीं की ब्लैक टोटें सांप ने शासकस्तर के विशालकाई चिपकली ड्रेगन को काटने के लिए अपना मुह खोला फिर इसने इसे कई अन्य विशालकाय छिपकली ड्रेगन के खिलाफ पटकने के लिए फेंक दिया अन्य विशालकाय छिपकली ड्रेगन दहाडने लगे बैंधनी बालों वाली एक महिला दानव ने एक अजीब गाना गाया वे सभी लाल रोशनी से चमक उठे और एक साथ काले टोटें सामकी ओर दौर पड़े ब्लैक टोटें स्नेक इंडर पोक बड़े चिपकली दानव ड्रैगन के कदम उठाने का इंतजार नहीं करेगा उसने अपना शरीर सीधा कर लिया और उसके पूरे शरीर की पपडिया चमकीले हरे रंग की चमक उठी यह साथ विशाल चिपकली ड्रैगन में दुरगट नाग्रस्थ हो गया और इसके तराजू तीवरता से खिल गए यह अजे कवच पहनने जैसा था जब यह उन विशाल काई चिपकली ड्रेगन से टकराया तो वे शासकस्तर के विशाल काई चिपकली ड्रेगन की हड्डियों के चटकने की आवास सुन सकते थे शाही जादूगर लडाई में शामिल होना चाहते थे क्योंकि बहुत सारे दुश्मन थे लेकिन उन्हें इसकी आवश्चकता नहीं थी साथ शक्तिशाली शासकस्तर के विशाल चिपकली ड्रेगन ब्लैक टोटेम साम्प के खिलाफ जीत नहीं सके कुछ राउंड तक लड़ने के बाद ब्लैक टोटेम साम्प द्वारा काटे जाने के बाद प्रत्येक विशालकाई छिपकली ड्रेगन गंभीर रूप से घायल हो गया आकाश ने सुझाव दिया हम पीछे वालों का ख्याल रखेंगे और ब्लैक टोटेम साम्प के जहरीले कोहरे में उनसे लड़ेंगे ताकि वे हमें घेर न सकें ओ ठीक है ये मेई और अन्य शाही जादूगर अपने होश में वापस आ गए शाही महान जादूगरों की ताकत भी उतनी ही आश्चर्यजनक थी उनमें से प्रत्येक साधना के शिखर पर पहुँच गया था अंतर केवल जादूई नियंतरन, विकास, अलौकिक शक्ती और मौलिक बीज थे जह कहना कोई अतिश्यक्ती नहीं होगी कि वे मानव शेत्र के सबसे शक्तिशाली जादूगरों का प्रतिनिधित्व करते थे चारू दिशाओं के रक्षकों ने काफी चतुराई से सहयोग किया उन्होंने एक मानक चतुरभुज संरचना बनाने के लिए हवा, बिजली, पौधों और अंतरिक्ष की चाथ शमताओं का उप्योग किया और छिपकली दानव ड्रैगन ट्रूप की रक्षा दिवार को तोर दिया उनका ध्यान रखो, ये मेई चिपकली दानव ड्रैगन प्रूप के पास पहुँची यह पता चला कि वह एक लड़ाकू मशीन थी आकाश ने सिरहिलाया और अपने बगल के तीन शाही जादूगरों पर नजर डाली वह नहीं जानता था कि ये मेई क्यों चाहती थी कि वह उन तीनों की देख भाल करे शायद वे महत्वपूर्ण लोग थे वे कमांडर हुआ के लिए उप्योगी हो सकते हैं वह खड़ा हुआ और सामने चला गया तुम दोनों मेरे करीब आओ काना शाह छिपकली दानव ड्रैगन मजबूत है और उसके पूरे शरीर पर कंकाल ड्रैगन का कवच है अगर हम तितर बितर हो जाते हैं तो हमारे लिए आपकी सुरक्षा सुनिश्चित करना मुश्किल हो जाएगा रॉयल जादूगर वांपिंग ने कहा रॉयल मैजली क्यों ने कहा हम चार दिशाओं के गार्ड्स के डेश फॉर्मेशन का अनुसर्ण करेंगे दूसरा व्यक्ति कठोर था और ऐसे व्यक्ति जैसा दिखता था जिसे छोटी-छोटी बातचीट में आनंद नहीं आता था वह अंजाने में आकाश और जियांग यू के पास खड़ा हो गया और सुरक्षात्मक मुद्रा में सतरकता से देखता रहा हाला कि ये तीनों लोग अभी तक रॉयल क्रेक मैच के स्तर तक नहीं पहुंचे थे वे बड़े शहर में प्रथम श्रेनी के स्वामी थे उनका ध्यान कमांडर स्तर के तानाशा चिपकली दानव द्रेगन पर था तानाशा चिपकली दानव द्रेगन के एक समुह ने गुपरूप से ब्लाक टोटेम स्नेक के युद्धक्षेत्र को बाइपास किया और उन पर हमला किया आकाश आश चर्यचकित था उन्होंने पाया कि तीन शाही जादूगर अपनी अपनी स्थिती में थे और उन्हें एसास हुआ कि ये मेई आकाश और जियान्ग्यू का ध्यान रखने का जिक्र कर रहे थे आखिरकार आकाश और जियांग यू 30 साल के भी नहीं थे और उनकी शकल जादू के नएस नातकों से बहुत अलग नहीं थी फॉर्बिडन सिटी जैसी जादूई शक्ती में यह देश भर के कॉलेजों और विश्व विद्यालियों से कुछ सबसे उतक्रिष्ट जादूगरों को अपने विभाग में प्रशिक्षू के रूप में भरती करेगा हालाकी बहुत कम प्रशिक्षू ही रुके रह सके ज्यांग्यू जैसा नाशनल इंस्टीक्यूट का स्टारस्तरिय जादूगर एक विशेश मामला था मुझे आपसे टोटेम गार्जियन बनने की उम्मीद नहीं थी इस दुनिया में टोटेम जैसे बहुत कम प्राचीन जीव रहते हैं इसलिए टोटेम का होना सौभागय की बात है इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि आप विश्व कॉलेज टूर्नामेंट से बाहर खड़े हो सकते हैं रॉयल जादूगर ली क्यों ने आकाश से कहा आकाश को असहज महसूस हुआ क्या यह संभव था कि चीन में कोई जानबूचकर उसके साथ खिलवाड कर रहा था अन्य था यह कैसे संभव था कि जाओ जिनको हराने के बारे में किसी को पता नहीं था हर कोई सोचता था कि वह उनकी शक्तियों की बराबरी नहीं कर सकता तोटेम जानवरों का होना खास था लेकिन आकाश को लगा कि वह खुद भी कमजोर नहीं है क्या यह संभव था कि ली क्यों उसे पसंद नहीं करते थे इसलिए उन्होंने जानबूचकर अपनी सारी क्षमताओं का श्रे तोटेम गार्जियन को दिया आकाश ने सोचा की बात की संभावना अधिक है भाई ली मेरे पास नाइट राक्षस है इसलिए कुछ नहीं होगा इसके अलावा मुझे लगता है कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ जियांग्यू ने कहा जियांग्यू एक जादूगर था जो सम्मनिंग तत्व का आदी था उन्होंने आत्मरक्षा के लिए अधिकतर अपने कौशल का उप्योग अन्य तत्वों में किया और वे बहुत प्रभावी नहीं थे उसने एक हाथ अपने दाहिने हाथ के कंगन पर रखा और उसे धीरे से घुमाया यह सभी हाइब्रेट ड्रेगन और छग्म ड्रेगन का एक समू है हम्फ मैं उन्हें मारने के लिए एक सबड्रेगन को बुलाऊंगा जियांग्यू की आवाज गंभीर और आश्वस्ट थी क्या आप वान ड्रेगन वैली खोल सकते हैं प्राचीन जादू पोर्टल से थोड़ा अलग था उनका प्राचीन जादू पोर्टल पंजे के आकार, सींग के आकार, पंक के आकार और आख के आकार के प्राचीन ड्रेगन पैटर्न से भरा था ऐसा लगता था कि प्रत्य एक ड्रैगन पैटर्न एक अलग ड्रैगन जाती का प्रतिनिधित करता था और प्राचीन जादू पोर्टल पर ऐसे सैकडों और हजारों ड्रैगन पैटर्न थे वान ड्रैगन वैली को बहुत अच्छी तरह से जानता है। उसने धीरे से सफेद कंगन घुमाया। आकाश ने देखा कि उसके ब्रेसलेक पर कई छेद आपस में जुड़कर ड्रैगन पैटर्न में बन गए हैं। उसके पंक फैल गए और अंगिनत हड्या भाले की तरह गिरने लगी। वे तेज और भयानक थे। इसकी पीठ बडीब्ली हड्यों से भरी हुई थी। जब यह चलता था तो यह एक विशाल घडी की मशीन की तरह आवास करता था। एक पल के लिए आकाश को लगा कि यह कंकाल ट्रेगन है जो आठ दिशाओं के मृत राजाओं में से एक है। अलाकि यह सपष्ट था कि वे एक ही प्रजाति के थे। इस गंकाल ट्रेगन की काया और आभा आठ दिशाओं के मृत राजा से थोड़ी हीन थी। आलाकि यह आईब्रेड ग्रेगन और स्युडो ड़ेगन क कठोर्ट वचा को आसानी से छेद सकती है। भरने के लिए चुम्बक की तरहा ताजा सिडो ड्रेगन की हड्डियों को अपने शरीर की ओर आकरशित करता था। यदि पर्याप्त आराम मिलने के बाद जियांग्यू ने इसे बुलाया तो यह कहना मुश्किल होगा कि सुरक्षा की आवश्यक्ता किसे है। जियांग्यू ने तीन शाही जादूग्रों की प्रशंसा भरी निगाहों का ज्यादा जवाब नहीं दिया, लेकिन आकाश की तारीफ ने उसे विशेश रूप से खुश कर दिया। धत तेरी की। या फ्लेम ड्रैगन को खोलने में सक्षम हो सकता हूँ, जियांग्यू ने कहा। स्केलेटन ड्रैगन ने आसपास के खतरों को दूर कर दिया था, इसलिए वे फिलहाल सुरक्षित थे। यह एक संबनिंग जादूगर होने का लाब था। यदि वे किसी खतरनाक प्राणी को बुलाने के लिए परियाप्त सासी होते, तो वे युद्ध के मैदान में भी स्वस्थ होने के लिए समय पासकते थे। मैं केवल थाउजेंड ट्राइब एल्फ टॉवर ही खोल सकता हूँ, आकाश ने देखा कि तीन शाही जादूगर पहले ही अपने दाहिनी और हंटर डर्टी राक्षसों से निपट चुके थे, इसलिए वह लड़ने में जल्दबाजी नहीं की। आकाश अभी भी वान ड्रैगन वैली का इंतजार कर रहा था, उसने अभी जो ड्रैगन पैटर्न देखा था, वह वान ड्रैगन वैली में ड्रैगन को बंद करने की कुझी होनी चाहिए, वह भविश में जियान यू से सलाह मांगेगा, क्या आपका संबनिंग तत्व सुप अगर छिपकली दानव ड्रैगन हमें घेर लेते हैं, तो आपके पास जादू करने का समय नहीं होगा, जियान यू ने कहा, आकाश ने सिर हिलाया, वह सही था, समनिंग एलेमेंट की इतनी जादूई उर्जा को बचाने का कोई फाइदा नहीं था, अनुबंधित जानवर और आयामी जानवर किसी जादूई उर्जा का उपभोग नहीं करते थे, यह समन्द बीस्ट्स और प्राचीन जादू पोर्टल था जिसने सबसे अधिक उर्जा की खपत की, आकाश ने बिजली तत्व को एकिकरित करना शुरू किया, उनके तड़ित तत्व की साधना सबस प्राचीन जादू पोर्टल में सिल्वर थंडर टाइटन लडने के लिए तयार नहीं था, किसी जानवर को बुलाना हमेशा सफल नहीं होता, यह जादूगर के आध्यात्मिक शेत्र और जानवर की मनोजशा पर निर्भर करता था, आप थाउजेंड ट्राइब एल्फ टा यदि आप उन्हें इस अवधी में बहुत अधिक लड़ने के लिए कहेंगे, तो उन्हें मनोवय ज्यानिक विकर्शन होगा, आखिरकार वे केवल आपके लिए काम करते हैं, आयामी जानवरों की अर्धदास्ता के विप्रीत जियां यू ने समझाया, आकाश के पिछले कुछ प्रयासों में भी ऐसी ही स्थिती बनी थी, उन्हें उन औसक शासक कल्पित बॉनों से लड़ने के लिए कहना पड़ा, और सफलतादर 30 प्रतिशत से भी कम थी, उस समय उन्होंने उन अनुबंधित जानवरों को सफलता प भोग करने के बाद भी वह हर योगिनी को बुलाने में सक्षम नहीं हो सका, उसे और अधिक अभ्यास की आवश्यक्ता थी, सफलता आसान नहीं थी, आपको लिटल फ्लेन बेले को बुलाना चाहिए, जियां यू ने सुझाब दिया, दूसरे शब्दों में उनका मतलब था कि आकाश इसमें बुरा था, प्राचीन जादू पोर्टल का निर्मान बहुत धीमा था, आध्यात में प्रवेश का समय सही नहीं था, और संचार अच्छा नहीं था, इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वह असफल हो गया, आकाश जानबूझ कर यह बात नहीं छुपा रहा प्राचीन जादू पोर्टल का निर्मान बहुत धीमा है, आपको उन 2401 सितारों का अभ्यास करना होगा, जब आप संबनिंग एलेमेंट की ख्षमता जारी करते हैं, तो क्या आप अन्य तत्वों के जादू को रोक सकते हैं, आप एक ही समय में दो तत्वों का उप्योग कै जियांग यू ने आकाश को डाटना जारी रखा, यदि आकाश अन्य तत्वों को एकी करित नहीं करता, तो आकाश द्वारा बुलाय जा सकने वाले कल्पित बौनों का स्तर बहुत कम होगा, उसी उप्भोग के तहट संबन का स्तर जितना अधिक होगा, वह उतने ही बहतर प्राणियों को संबन कर सकता है, यदि वह असफल हो गया, तो वह कुछ नहीं कर सकेगा, इस बार आकाश ने लाइटनिंग एलेमेंट को एकी करित नहीं किया, उन्होंने अपने फ्यूजन जादू में छाया तत्व को जोड़ा, छाया तत्व उसके बिजली तत्व और गलत रास्ता मत अपनाओ, यह आपको एक अज्यात दुनिया में खीच सकता है, और फिर आप अन्य प्रजातियों के लिए बुलाए गए जानवर बन जाएंगे, इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि आप कभी वापस नहीं आ सकेंगे, जियां यू अचंभित रह गया उसने आकाश को रोकने के लिए जल्दबाजी की, आकाश नहीं रुका, पहले तो वह थोड़ा डरा हुआ था, बहुत सारी चाया तत्व उर्जा को एक इकरित करने के बाद, उसने बहुत सारे अंधकार और मृत्यू से भरा एक दरवाजा खोला, यह थाउजन ट्राइब एल्फ तावर की ओर नहीं जा रहा था, आकाश जियां यू की चेतावनी को समझ गया, उन्होंने इसे तुरंक बंद कर दिया होता, लेकिन उन्हें नए जादू पोर्टल के पीछे एक परिचित माहौल का एहसास हुआ, वह इसमें पूरे एक साल तक रहा था, डार्ट लै यह हुआ जब उसने आत्मा के रूप में डार्ट लैन में प्रवेश किया, राक्षस गुफा, भूत पहाड, लाश धाटी, अंधेरा जंगल और मृत भूमी एक स्क्रॉल के हिस्से की तरह थे, उस तक तेजी से खुली और विशाल संसार का पता चला, आकाश ने डार्ट हमारी टीम बिखरी हुई है, अरे, रात्री राक्षस अब बाहर आओ, आकाश ने जियान यू की आवाज सुनी, आकाश ने उसे नज़नदाज कर दिया, उनका मानना था कि जियान यू अपनी रक्षा कर सकता है, एक नया प्राचीन जादूई पोर्टल खोलना आसान नहीं रक्षक को देखा, डाक्ष्वर्डमास्टर आकाश की बुलाने वाले प्राणियों की सुची में था, उसे इसे बुलाने का प्रलोभन दिया गया, लेकिन डार्क्ष्वर्ड मास्टर एक निमनसेर का शासक था, इस प्रकार उसे युद्ध से निपटने में कठिनाई हो स पहाड की चोटी पर अलग्थलग महल एक रहस्यमय एसास दे रहा था। वे आश्चर्य जनक थे और एक अविस्मर्णी चाप छोड़ गए। लाइकोरिस जादूगर्नी रानी महल के सामने खड़ी थी। उसने अपना सिर उठाया और आकाश की आत्मा को देखने लगी। उसने उसे पहचान लिया। हाला कि वह उसे इस रूप में देखकर हैरान थी। वह दूसरे तल से परावर्तित किसी आत्मा की चाया की तरह लग रहा था। उसने उसे देखा लेकिन उसे चुँ नहीं सकी। उसके पास इस शेत्र के प्राणियों की जीवन शक्ती का अभाव था। आकाश तुम बदमाश हो। हो सकता है कि मैं आपके लिए अधिक समय तक कवर न कर सकू। जियां यू चिल लाया। शिपकली दानव ड्रेगन के एक बड़े समुह ने उसे घेर लिया था। इसके अलावा हंटर डर्टी डेमन और ब्लू सकेड सकिन जानवर उन्हें घेर रहे थे। उनके बीच कई उच्चस्तरिय महासागर दानव थे और महासागर दानवों ने उसकी और अन्य शाही जादूग्रों की सनरचना को तोर दिया था। तीन शाही जादूग्रों में से दो-चार दिशाओं के रक्षकों के साथ फिर से जुड़ गए थे। पकड़ नहीं पाएं तो वे महासागर दानव सेना में फंसकर मर सकते थे। रात्री राक्षस चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो वह अकेले ही सभी महासागर राक्षसों को नहीं मार सकता था। मेरी सहायता करो। मुझे बचाओ। जल्दी करो। जियांग्यू ने अराजकता के बीच मदद के लिए ली क्योंकी पुकार सुनी। जियांग्यू उसकी मदद करना चाहता था लेकिन वह शक्तिहीन था। बड़े भाई ली थोड़ी देर और रुको। पकड़ना जियांग्यू उस पर चिलाया। मेरा पैर तूट गया है। मुझे नहीं लगता कि मैं ज्यादा समय तक रुक सकता हूँ। तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी ली कुए सिस्कने लगे। वह घबरा गया। लाइकोरिस जादूगर्नी रानी ने पहाड को समतल कर दिया। वह जब भी वहां से गुजरती थी तो सब कुछ मिटा देती थी। ऐसा कुछ भी नहीं था जिसे वह नश्ट न कर सके। जब जियांग यू को एहसास हुआ कि ली क्यू मर सकता है तो उसने अपने दाग पीस लिए। उसने उसके लिए रास्ता बनाने के लिए अपना सब कुछ दे दिया और ली क्यू को बेसिन से बचा लिया। रात राक्षस जल्दी करो। रातरी राक्षस ने ली क्यू की और मार प्रशस्त करने के लिए समुदरी राक्षसों को मार डाला। हाला कि जल्द ही महासागरिय राक्षसों ने जुन्द बना लिया और रास्ते को कवर कर लिया स्केलेटन ड्रैगन आकाश और जियान यू के बीच खड़ा था यह छिपकली दानव ड्रेगन से ढखा हुआ था जब भी कंकाल ड्रैगन ने अपने शरीर को हिलाया उसने अधिकांश छिपकली दानव ड्रेगन को अपने से दूर फेंक दिया हाला कि उसके शरीर से एक दरजन कंकाल की हड्डिया एक साथ गिरी स्केलेटन ड्रेगन अब उतना दबंग नहीं रहा जितना की अंथीन महासागर राक्षसों की घेराबंदी के तहट शुरुआत में था यदि इसकी उर्जा समाप्थ होती रही तो यह कभी भी विख्टित हो सकता है जियांग यू ने आकाश को बचाने के लिए गोली खाली उन्होंने लीक्यू को बचाने के लिए नाइट राक्षस को नियुक्त किया वे एक निराशाजंग स्थिती में फस गए थे आखिरकार आकाश ने आखे खोली उसकी आखे थोड़ी विचितर लग रही थी धिकार है आप अंतह जाग गए हम बहुत मर चुके हैं जियांग यू चिलाया काले टोटेंस आपने उन्हें बहुत पीछे छोर दिया था भले ही सर्वोर्च शासक सब कुछ मिटा सकता था लेकिन इतने कम समय में बिशाल महासागर राक्षसों की सेना को पार कर पाना संभव नहीं था इसके अलावा बैंगनी बालों बाली महिला दानव ने इसे व्यस्त रखा चार दिशाओं के गार्ड, डिप्ती रॉयल गार्ड और रॉयल ग्रेट मैजेस उनसे आगे थे जब उन्होंने महासागर राक्षसों से बेरहमी से लड़ाई की तो उन्हें लगभग बाहर निकलने का रास्ता मिल गया आकाश ने प्राचीन जादूई पोर्टल खोला ब्लूस्केड स्किन बीस्ट्स के एक समोह ने उन पर हमला किया और उन्हें जगह में फसादिया वे सभी अब तितर बितर हो गए थे आकाश को अपने प्राणी को बुलाने में बहुत अधिक समय लग गया था घबडाए नहीं मैंने एक महान सहायक को बुलाया है आकाश ने जियांग्यू को मुस्कुरा दिया जियांग्यू एक वफादार दोस्ट था ऐसी विशम परिस्थिती में भी उसने आकाश को छोड़ने से इंकार कर दिया था हा सही तब तक नहीं जब तक आप किसी अन्यकुल देवता जानवर के साथ नहीं आ सकते जियांग्यू ने कहा आकाश बस मुस्कुरा दिया प्राचीन जादू इद्वार एक बार फिर खुल गया पोर्टल के शीर्ष पर विभिन अजीब अंधेरे पात्रों के बजाए यह पतली अंधेरे लताओं से धका हुआ था जैसे जैसे लताए फैलती गई लाइकोरिस लाल रंग में खिलता गया जिससे गहरा और बर्फ जैसा ठंडा सौंदर ये जलक रहा था रानी के स्वागत के लिए फूल लाल कालीन की तरहा फैल गए लाइकोरिस जादूगर्नी रानी ने शाही ढंग से प्रवेश किया उसके पैर द्रिशे से छिपे हुए थे हालाकि वह एक अंधेरे प्राणी के लिए उप्युक्त लालित्य और बडपन की हवा के साथ एक आत्मा की तरहा लाइकोरिस की पंखुडियों पर चमकती थी लाइकोरिस जादूगर्नी रानी की भयानक आभाने तूफान की तरहा अराजक युद्धक्षेत्र में बाढ़ ला दी वह महासागर राक्षसों के जीवन को भस्म कर रही थी काली बारिश के तूफान के बाद सैकडों और हजारों छिपकली दानव द्रेगन फूलों की तरहा मुर्जाने लगे वे तेजी से बूढे हो गए और उनका शरीर सुख गया यहां तक कि उनकी हड्डिया भी सक्त हो रही थी जल्द ही शिपकली दानव द्रेगन जमीन पर सुखे हुए शब बन गये और ऐसा लग रहा था मानों उनका जीवन उनसे चीन लिया गया हो उनकी मृत्यों देखने में भयाभथी शिपकली दानव द्रेगन के मरने के बाद लाइकोरिस जमीन पर चमकते हुए फैल गया वे लाल चमक रहे थे और मंत्र मुग्ध कर रहे थे लाइकोरिस जादूगर्नी रानी आगे बढ़ती रही रानी के आगमन पर मनमोहक लिकोरिस खिल उठी इस बीच लिकोरिस जादूगर्नी रानी के पास से गुजरते ही छिपकली दानव द्रेगन जिन्होंने क्षेतर को घेर लिया था सुख गए एसवा डार्क लेन की जादूगर्नी रानी थी जियांग यू ने अविश्वास से देखा लाइकोरिस जादूगर्णी रानी सर्वोच शासक बनने के करीब थी क्या आकाश उसका अतीत का नाजायस बच्चा था? उसने अंधेरे विमान से अलग्थलग राक्षसी महिला को कैसे बुलाया जियांग्यू को आश्चर्य हुआ यहाँ उलेखनीय है लाइकोरिस जादूगर्णी रानी ने कोई दया नहीं दिखाई वह अनुबिस की तरह थी जो अंडरवर्ड से उनकी जान लेने के लिए आई थी जल्द ही कई हजार छिपकली दानव ड्रैगन मारे गए जियांग्यू के पास अपनी सांस लेने का समय नहीं था क्योंकि वह छिपकली दानव ड्रैगन सेना से घिरा हुआ था जब लाइकोरिस जादूगर्णी रानी वहां से गुजरी और राक्षस सिकुर गए तो उसने राहत की सांस ली जियांग्यू आकाश की ओर मुडा और उसे अजीब नजरों से देखा उसने ऐसा कैसे कर दिया उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था आकाश लाइकोरिस जादूगर्णी रानी जैसी ताकतवर किसी को कैसे बुला सकता है वह कोई साधारन योगिनी नहीं थी वह डार्ट एल्फ वीन थी जियांग्यू किसी योगिनी रानी को नहीं देख पाया था किसी को बुलाना तो दूर की बाद तो आकाश ने ऐसा कैसे किया स्केलेटन ड्रैगन को बुलाने के बाद जियांग्यू को खुद पर बहुत गर्व हुआ उसने सोचा कि उसके सम्मन तत्व की जादूई शक्ती आकाश से अधिक है हाला कि लाइकोरिस जादूगर्नी रानी को देखने के बाद जियांग्यू को ऐसा महसूस हुआ जैसे वह बाकी महासागर राक्षसों की तरह सूख रहा था मैं उससे बमुश्किल परिचित हूँ इस बार वह अनिक्षा से मेरी मदद करने के लिए तयार हो गई आकाश ने जियांग्यू को परिशान होते हुए देखकर उसे सांत्वना दी और उसके कंधे को थप्थपाया मैं भविश्य में आपके सामने अपनी योग्यता का प्रदर्शन नहीं करूंगा ऐसा नहो कि मुझे और अधिक निराशा हो जियांग्यू करवाहट से मुस्कुराया जब वे बात कर रहे थे आकाश ने नाइट राक्षस को छिपकली दानव द्रेगन के सिर पर जब भी वह किसी चिपकली दानव द्रेगन के सिर पर कदम रखती थी तो वह उनकी खोपडी को कुचल देती थी यद्यपी रात्री राक्षस शक्तिशाली था फिर भी वह अपने शत्रु को सीधा नुकसान नहीं पहुँचा सकता था शिपकली दानव द्रेगन इसे आसानी से नुकसान नहीं पहुचा सकता था लेकिन रात्री राक्षस एक ही बार में सभी शिपकली दानव द्रेगन को नहीं मार सकता था इस बीच लाइकोरिस जादूगर्नी रानी रात्री राक्षस से भिन्न थी वह युद्ध में लडने के लिए पैदा हुई थी उसने अपने फूलों को बनाए रखने के लिए छिपकली दानव ड्रेगन के जीवन का उप्योग किया जबकि उसके फूल उन्हें खा गए जो एक खूनी और अराजक लड़ाई लग रही थी वह उसके लिए मौत की एक साधारन कलाब बन गई मियाव रात्री राक्षस बिजली की तरहे तेजी से आगे बढ़ा इसने अपने पंजों से छिपकली दानव ड्रेगन के दरजनों कंडराओ को तोड़ दिया इसने उनके टेंडन को धागे में पिरोई हुई सुयों की तरहे खींच लिया और आकाश और जियांग यू के सामने जागिरा ली क्यों कहा है जियांग यू ने घबरा कर पूछा रात्री राक्षस ने छिपकली दानव ड्रेगन के टेंडन की लंबी डोरियों को खींच लिया कंडरा की डोरी के सिरे पर मौजूद व्यक्ति को जटका लगा वह रात्री राक्षस के बगल में भूमी पर गिर पड़ा यह लिक हुए था उसका पैर बुरी तरह जखमी हो गया था उसके घुटने का धक्कन खुल गया था और वह पीडा में था यह दबाई लो आकाश ने उसे पार्थेनन मंदिर से उपचार संबंधी चमतकारी गोलिया दी मेरे घाव को ठीक करने का क्या मतलब है हम वैसे भी इस जगह को जीवित नहीं छोड़ सकते लीक्यू अपने कश्टदाई दर्थ से उदास और क्रोधित था मैं इसे वैसे भी यहीं छोड़ दूँगा आकाश ने कहा बड़े भाईली हार मत मानो हमारे सामने जादूगर्नी रानी को देखो आकाश ने उसे बुलाया और उसने बहुत मदद की उसने हमारे लिए एक मार प्रशस्त किया है जियांग्यू ने लाइकोरिस जादूगर्नी रानी की और इशारा किया लीक्यू ने उस दिशा में देखा जो उसने बताई थी और उसे हजारों मृत छिपकली दानव द्रेगन दिखाई दिए जमीन उनकी लोथो से भर गई भेर में पड़े शव किसी विशाल कबरिस्तान की तरह लग रहे थे फिर भी अभी भी छिपकली दानव द्रेगन की बहुतायत थी जो मरते रहे जिन में अधिक शक्तिशाली ब्लू स्केड स्किन बीस्ट भी शामिल थे इन महासागर दानवों का लाइकोरिस जादूगर्नी रानी से कोई मुकाबला नहीं था आपने उसे बुलाया लीक्यू ने अविश्वास से देखा ब्लैक टोटेम साम्प बड़े पैमाने पर अपने दुश्मन का सफाया कर सकता है लीक्यू ने सोचा कि आकाश के पास भरोसा करने के लिए केवल ब्लैक टोटेम स्नेक है कहें और नहीं जियांग यू उसे सुरक्षित स्थान पर ले जाओ और उसे हाल के घटनाक्रमों से अवगत कराओ आकाश ने कहा आपका क्या मतलब है क्या आप हमारे साथ नहीं आ रही है डिप्ती रॉयल मैज और चारों दिशाओं के रक्षक बहुत शक्तिशाली है वे हमारे लिए मार प्रशस्ट कर सकते है अकेले कार्य मत करो भले ही आपके पास एक शक्तिशाली समम्निंग जानवर और एक टोटेम जानवर है हमारे दुश्मनों की संख्या अभी भी बढ़ रही है जियांग यू ने कहा मूर्ख मत बनो मैं पैंग लाई की मदद करने के लिए वापस जा रहा हूँ आकाश ने पीछे मुर कर पहाड़ी घाटी की ओर देखा हाला कि वे पहाड़ी घाटी से बाहर आ गए थे और अभी भी समुदरी राक्षसों से घिरे हुए थे पैंग लाई की स्थिती बहुत खराब थी पैंग लाई अकेले ही नौसिरवाले सर्प से लड़ते हुए मर सकती थी मैं वापस जाकर मास्टर पैंग लाई की भी मदद करना चाहता हूँ लेकिन मुझे डर है कि मैं उसके लिए केवल बोज बन जाऊंगी हो सकता है कि वह मेरी देख भाल करने के लिए बिचलित हो जाए जियां यूने दुखी होकर कहा वह अभी भी कमजोर था इसलिए वह पैंग लाई की मदद के लिए कुछ नहीं कर सका चिंता मत करो मैं पैंग लाई को यहां मरने नहीं दूँगा आपके पास अपना मार प्रशस्त करने के लिए लाई को रिस जादूगर्नी रानी है जल्दी करो और इस जगह को छोड़ दो ब्लैक टोटें स्नेक और मैं जाकर पैंग लाई की मदद करेंगे आकाश ने कहा आकाश तुम्हें परिशान करने के लिए मुझे खेद है आपकी मदद के लिए आपको धन्यवाद इसका जिक्र मत करो तुमने राक्षसों से मेरी रक्षा की न? उसके लिए धन्यवाद वह आकाश का पहली बार डार प्लेन खोलने का मौका था सम्वन प्रक्रिया जटिल थी यदि जियान यू उसकी सुरक्षा नहीं कर रहा होता तो वह मर गया होता उसकी वजह से जियान यू पीछे रह गया आपको सावधान रहना होगा जियान यू ने चेताबनी दी आकाश ने सिर हिलाया फिर वह पहाडी घाटी की ओर बढ़ा जैसे ही वह अपने गंतव्य की ओर गौड़ा उसका शरीर धीरे धीरे आग की लप्टों में जलने लगा उसे दो प्रकार की शक्तिशाली ज्वालाओं में चमकने में अधिक समय नहीं लगा और एक शक्तिशाली दिवे ज्वलंट आक्मा चाया प्रकट हुई जियांग यू ने आकाश की ओर देखा जब उसने देखा कि आकाश आसानी से हंटर डटी डेमन सैनिकों के बीच से अपने लिए रास्ता बना रहा है दूसरी और आकाश मजबूत हो गया था वह इतना शक्तिशाली था कि उसने जो भी जादू दिखाया था वह केवल हिमशैल का टिप मात्र था